जी CFAP 06 पहला लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं आज हम। आज की क्लास में बेसिकली एक तो Orientation है हमारी और प्लस कुछ थोड़ा सिलेबस आपके साथ शेयर करना है, प्लानिंग आपके साथ शेयर करनी है कि किस तरीके से हम इस सब्जेक्ट को लेके चलेंगे। जो इंस्ट्रक्टर Orientation इंट्रोडक्शन, सबसे पहले मेरा नाम Muhammad Asif है। टीचिंग में तो वैसे मुझे तकरीबन कोई 12 साल हो गए हैं, लेकिन CFAP आपके लिए चूँकि रेलिवेंट CFAP है, CFAP लेवल पे मुझे तकरीबन तीन साढ़े तीन साल हो गए, छठा या सातवां मेरा सेशन है जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ जो आप लोगों के साथ। बाकी ज़ाहिर है फर्दर आगे सेशन के दौरान में मज़ीद इंट्रोडक्शन होता रहेगा। अहम चीज़ क्लास मेथडोलॉजी, हमारी जो क्लास होगी वो होगी 2 घंटे की और इसमें तकरीबन 15 मिनट की नमाज की ब्रेक आया करेगी, तो इफ़ेक्टिवली 1 घंटा और 45 मिनट के करीब की क्लास हुआ करेगी हमारी, हफ्ते में 3 दिन, हफ्ते में 3 दिन, और ये तकरीबन 4 महीने चलेगी। 4 महीने का मतलब आ, तकरीबन हाँ जी आ, अक्टूबर एंड तक, ठीक है। और इसमें जो हमारे वीक्स बनते हैं वो तकरीबन वीक्स हमारे बनेंगे एक महीने में 4 और 16 के करीब वीक्स बनेंगे, 16 वीक्स बनेंगे। इसका मतलब है हमारे जो टोटल ड्यूरेशन होगी वो होगी सोलह तिया अड़तालीस और अड़तालीस दूना नब्बे, नाइन्टी आवर्स के करीब, एटी फाइव नाइन्टी आवर्स के करीब हमारा टोटल ड्यूरेशन होगी इस सेशन की, जिसमें हमने स्टैंडर्ड्स को कवर करना है, कुछ पास पेपर की प्रैक्टिस भी होगी उसके साथ। लेक्चर्स तो बेसिकली आपका कोर मटेरियल होता है, कोर सर्विस है जो मैंने आपको प्रोवाइड करनी है, लेकिन इन लेक्चर्स के साथ साथ कुछ एडिशनल रिसोर्सेज मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वैसे आ, कुछ स्टूडेंट्स से फीडबैक मुझे मिला तो उन स्टूडेंट्स के फीडबैक के मुताबिक नॉर्मली जो आ, हमारे प्रोफेशन में ज़्यादातर जो ट्रेंड है वो शायद ऑडिट की लेक्चर्स हफ्ते में 2 दिन होते हैं और शायद 1.5 घंटे के होते हैं, मतलब मुझे एग्जैक्टली कंफर्म नहीं है, ये स्टूडेंट से फीडबैक मुझे मिला है, लेकिन मेरी असेसमेंट के मुताबिक जितना हमारा सिलेबस है वो इवन इस टाइम में भी पूरा होना मुश्किल है, ठीक है, अगर उसको हम स्टूडेंट को एक्सप्लेन करें। लेकिन अगर स्टूडेंट को सिर्फ ओवरव्यू दे दें और उन्हें कह दें कि जी बाकी काम आपने खुद करना है, अगर बर्डन थोड़ा स्टूडेंट पे शिफ्ट करें तो फिर नंबर ऑफ़ लेक्चर्स कम हो सकते हैं।
ठीक है। अच्छा, मैं ये नहीं कह रहा कि ये अप्रोच गलत है कि स्टूडेंट के ऊपर बर्डन शिफ्ट करना। कुछ लोगों के ख्याल में ये अप्रोच भी अच्छी है, इससे स्टूडेंट ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है, खुद से मेहनत करता है और चीज़ें खुद से मेहनत करके सीखी गई हों तो वो ज़्यादा देर जहन में रिटेन रहती हैं। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अगर हम स्टूडेंट के काम को किसी हद तक आसान कर सकें तो हमें कर देना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है आप लोग टिपिकल स्टूडेंट नहीं है, प्रोफेशनल्स हैं, आपके ऊपर ऑलरेडी काफ़ी बर्डन होता है फर्म का और उसके लिए स्टडीज़ के लिए टाइम निकालना मुश्किल होता है। आप लोग क्लास में पढ़ने के लिए आ जाते हैं, यही बड़ी कुर्बानी है आप लोगों की और बड़ा मुश्किल काम है। तो बहरहाल मेरी कोशिश ये होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए जितना मैं कर सकूं उतना मैं काम आसान करके आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें डेफिनेटली टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन ये जहन में रखिएगा कि इस ज़्यादा टाइम से आपको फ़ायदा होगा। यानी यूँ समझ लीजिए कि अगर आपने घर जाके ख़ुद से अगर चार घंटे पढ़ना था तो क्लास में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा करने से वो चार घंटे की बजाय दो घंटे यानी आधा फिफ्टी परसेंट बर्डन आपके साथ शेयर हो जाएगा। ये चार घंटे मैं डेली बेसिस के लिए नहीं कर रहा कि आपने हर रोज़ पढ़ना है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि तकरीबन फिफ्टी परसेंट आपका बर्डन कम हो जाएगा। जो एडिशनल रिसोर्सेज मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो क्या होंगे। एक तो जैसे मैंने बताया कोर सर्विस जो होगी वो तो लेक्चर्स हैं, वो तो ज़ाहिर आपको कंसेप्ट समझाने समझाने हैं। इसके अलावा मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को माइंड मैप्स प्रोवाइड करूँ। ये माइंड मैप क्या होंगे, हर स्टैंडर्ड, देखिए मेरी अप्रोच जो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। नॉर्मली स्टूडेंट ये समझते हैं कि CFAP 06 के ओपन बुक एग्जामिनेशन है तो ओपन बुक का मतलब ये है कि हम किताब खोल के एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएगा, किताब खोलेंगे, ढूंढेंगे किस जगह से क्वेश्चन आया और उसको लिख देंगे। अगर आप ये समझते हैं आप तो आप टोटली गलत हैं, ये अप्रोच गलत है। ओपन बुक एग्जामिनेशन का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप किताब खोलेंगे आपको सवाल का जवाब मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप खुद भी एग्जामिनर हों और paper open book examination set करें, आप बीइंग ए प्रोफेशनल कभी भी ऐसा पेपर सेट नहीं करेंगे जिसमें एग्जैक्टली क्वेश्चन का सोल्यूशन अवेलेबल हो। ठीक है, तो ओपन बुक का ये मतलब नहीं है, बल्कि ओपन बुक यूँ समझ लीजिए एक तरह से आई कैप की तरफ से चैलेंज है कि भाईजान आप किताब भी खोल के देख लें और पेपर सॉल्व करके दिखाएं। ओपन बुक का कभी भी जिस जगह पे भी ओपन बुक होता है, आप देखें अब कैफ लेवल पे आपकी रिपोर्टिंग ओपन बुक होती है, कितने को क्वेश्चन में आप स्टैंडर्ड को खोलते हैं या कितने को स्टैंडर्ड में आपको एज it is guidance वहाँ से मिल जाती है। ठीक है, शुरू में जब ये ओपन बुक हुआ था CFAP 06 का पेपर, उस वक्त कुछ क्वेश्चन ऐसे टेस्ट हुए थे जिनका आंसर हमें स्टैंडर्ड में से डायरेक्ट मिल जाया करता था, लेकिन अब वो अप्रोच पुरानी हो चुकी है। अब लेटेस्ट आप पिछले छः सात पेपर्स उठा के देख लीजिए, आपको शायद ही कोई क्वेश्चन ऐसा मिलेगा जो कि एज it is reproduction का क्वेश्चन होगा, आई कैप नहीं टेस्ट कर रहा।
ठीक है, रिप्रोडक्शन नहीं टेस्ट कर रहा, केस स्टडीज़ टेस्ट कर रहा है। और केस स्टडीज़ में भी अब आई कैप की केस स्टडी वो कैफ लेवल की नहीं होती। कैफ लेवल की केस स्टडी और सी फैप लेवल की केस स्टडी में एक बेसिक डिफरेंस आपको नज़र आएगा अक्सर, हमेशा नहीं लेकिन अक्सर। कैफ लेवल की केस स्टडी में होता क्या था, वो एक टॉपिक को उठाता था, केस स्टडी उस एक टॉपिक के ऊपर बेस कर रही होती थी, वो एक से ज़्यादा टॉपिक्स को एक केस स्टडी में टच नहीं करता था। लेकिन सी फैप लेवल में आप देखेंगे कि वो एक ही केस स्टडी के अंदर डिफरेंट टॉपिक्स को टेस्ट कर रहा होता है। फॉर एग्जांपल हो सकता है वो कोड ऑफ एथिक्स की केस स्टडी सेट करे और उसमें कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस को भी इन कर दे, वो रिपोर्टिंग की केस स्टडी सेट करे और उसमें से जो हमारे प्रोसीजर एविडेंस वाले स्टैंडर्ड्स हैं उनके कंसेप्ट को भी साथ में मिला दे। तो सी फैप लेवल की केस स्टडी में याद रखिए वो मल्टीपल टॉपिक्स को टेस्ट करता है। इसमें आपको गाइडेंस स्टैंडर्ड से मिल जाएगी लेकिन सोल्यूशन नहीं मिलेगा, और एग्ज़ाम में आपके पास इतना टाइम भी नहीं होगा कि आप ओपन करके उसको ढूंढ सकें कि ये इसका सलूशन किस पैराग्राफ में मौजूद है। टाइम भी नहीं होगा और आप ढूंढ भी नहीं सकेंगे। अगर आपने फॉर एग्जांपल छः नंबर का क्वेश्चन है उसमें दो नंबर का पार्ट कहीं से ढूंढ भी लिया तो आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। सिर्फ कोड ऑफ एथिक्स एक वाहिद टॉपिक है जिसमें हम कोड ऑफ एथिक्स को ओपन करेंगे और इसका फ़ायदा भी होता है। कोड ऑफ एथिक्स के अलावा और किसी क्वेश्चन में हमने स्टैंडर्ड को ओपन नहीं करना। मेरा टारगेट क्या है? मेरा टारगेट ये है कि आपको इस काबिल बनाना है, जब ये सेशन ख़त्म होगा तो आपको इस काबिल बनाना है, कोई भी ऑडिटिंग का इशू आपके सामने आ जाए तो आप स्टैंडर्ड को खोले बगैर बता सकें कि ये इशू इस स्टैंडर्ड में डिस्कस हुआ है और इसका आंसर स्टैंडर्ड ये देता है कि यहाँ पे ऑडिटर ने ये काम करना है या इस चीज़ की इजाज़त है या नहीं है। ठीक है, आपको स्टैंडर्ड से इंडिपेंडेंट बनाना है। इसका ये मतलब नहीं हम स्टैंडर्ड की रीडिंग नहीं करेंगे, हम बिल्कुल स्टैंडर्ड की रीडिंग करेंगे। जो भी कंसेप्ट मैं यहाँ पे बैठ के आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ ना, वो स्टैंडर्ड में से ही मैंने उठाया होगा। ठीक है, कोई एक स्टैंडर्ड हम डेली बेसिस के ऊपर फॉर एग्जांपल अगर एक स्टैंडर्ड कवर करेंगे तो यहाँ पे जो कुछ भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा वो सारी बातें स्टैंडर्ड्स में लिखी होंगी। ठीक है, लेकिन मैंने आपको इस काबिल नहीं बनाना कि स्टैंडर्ड है इसको पढ़ लो, इसमें से कोई प्रॉब्लम आए तो पूछ लो, नहीं ये नहीं होगा। बल्कि उस स्टैंडर्ड में जितने भी कंसेप्ट्स होंगे मैंने आपको समझाने हैं, हाँ आपको कॉन्फिडेंस देने के लिए कि कहीं ये ना कोई आपसे ये कि भाई तुमने स्टैंडर्ड नहीं पढ़े, ओपन बुक एग्जामिनेशन है, स्टैंडर्ड नहीं लेके जाओगे, वहाँ से ढूंढोगे नहीं तो फेल हो जाओगे। इस चीज़ से बचाने के लिए, ये डर ख़त्म करने के लिए स्टैंडर्ड भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। ठीक है, लेकिन उसमें वो क्या तरीकाकार होगा वो मैं आगे आपके साथ शेयर करूँगा। तो जो बेसिक थीम होगा हमारे सेशन का वो ये जहन में रखिएगा, हमने स्टैंडर्ड से इंडिपेंडेंट होना है। इंडिपेंडेंट से मुराद कोई भी आपने इस काबिल होना, ये नीयत बना लीजिए आज कि इस काबिल होना है कि कोई भी आपसे रियल सिचुएशन आए आपके सामने या आपसे किसी सिचुएशन में कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप खुद से बता सकें कि हाँ ये सिचुएशन कहाँ डिस्कस हुई है और इसका आंसर क्या है। ये जहन में रखिएगा। तो हमारा फोकस स्टैंडर्ड रीडिंग की तरफ नहीं होगा, बल्कि फोकस होगा स्टैंडर्ड्स में जो कंसेप्ट दिए गए हैं उनकी अंडरस्टैंडिंग और उनकी एप्लीकेशन, दो चीज़ों के ऊपर, रीडिंग के ऊपर नहीं, स्टैंडर्ड की अंडरस्टैंडिंग और उसकी एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है, ये दो चीज़ों के ऊपर हमारा फोकस होगा। तो इसी पर्पज़ के लिए आपके साथ मैं शेयर करूंगा माइंड मैप। माइंड मैप क्या होता है, जैसे आपके सामने ये थोड़ा सा ओवरव्यू है, हमने जो कुछ आपको समझाना है उसको डायग्राम की फॉर्म में, सिंबल्स, फ्लो चार्ट वगैरह की शक्ल में आपके सामने रख दिया जाएगा। इसमें टारगेट मेरा ये होता है कि एक सफ़े के ऊपर पूरे स्टैंडर्ड की समरी आ जाए। माइंड मैप का कंसेप्ट क्या है? एक सफ़े के ऊपर पूरे स्टैंडर्ड की समरी आ जाए। और समरी कौन सी? वर्ड्स की फॉर्म में नहीं, सिंबल्स की फॉर्म में। ये समरी आपके रिवीजन के लिए बहुत अहम होगी। आखिरी दिनों में जब आप रिवीजन कर रहे होंगे ना, उस वक्त ये समरी काम आएगी, वरना आखिरी दिन अगर आप स्टैंडर्ड पढ़ेंगे ना, आखिरी दिन रिवीजन नहीं कर सकते, ये पक्की बात है। स्टैंडर्ड इतने बड़े हैं कि वो एक तो एक छः महीने के अंदर पढ़ना ही एक मुश्किल टास्क होता है, जितना को आप लोगों के पास टाइम होता है, प्लस उसकी फिर आखिरी दिनों में रिवीजन करना, दो तीन दिन में पूरे स्टैंडर्ड की रिवीजन करना तकरीबन कम अज़ कम मेरे जैसे स्टूडेंट के लिए तो खासा मुश्किल होता है। तो माइंड माइंड मैप जो होते हैं ये उस रिवीजन पर्पज़ के लिए काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। तो मेरी कोशिश ये होगी कि आपको अलहदा से भी पीडीएफ वर्जन इसके शेयर कर दूं ताकि आप संभाल के रख सकें अपने पास, मोबाइल वगैरह में कहीं पे कंसल्ट करना पड़े आप उसको रिवीजन कर सकें जिस वक्त भी आपके पास टाइम अवेलेबल होता है। आ, लेकिन आ, क्लास में आप लोगों के सामने वाइट बोर्ड पे माइंड मैप भी शेयर किए जाएंगे, तो आप लोग यहाँ से भी पिक्चर लेके अपने पास सेव कर सकते हैं, वरना मेरी कोशिश होगी अलहदा से भी पीडीएफ वर्जन आपके साथ शेयर करूँ। ये तो होगा एक माइंड मैप। फिर है क्विज़। क्विज़ क्या होगा बेसिकली? क्विज़ का आइडिया ये है कि एक स्टैंडर्ड मैंने आपके साथ शेयर कर लिया, कंप्लीट कर लिया हमने, फॉर एग्जांपल ISA 200 complete कर लिया। अब मैंने तो आपको पढ़ा दिया, ठीक है, आपसे पूछा कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आपने भी कह दिया प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन मैंने फीडबैक लेना, मुझे फीडबैक चाहिए कि क्या एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीज़ें आपको समझ आ गई है, जो मैं चीज़ें आपको समझाना चाहता था क्या आपने उनको अंडरस्टैंड कर लिया एग्ज़ाम लेवल तक, और एग्ज़ाम में अगर केस स्टडी में एक कंसेप्ट टेस्ट करे कि आप उसको आंसर कर सकेंगे, ये मुझे कैसे पता चलेगा। इस पर्पज़ के लिए क्विज़ बनाए गए हैं। देखिए, इसका एक तरीका जो कैफ लेवल पे हुआ करता था वो ये होता था कि आप लोगों के टेस्ट हुआ करते थे, ठीक है, आपको असाइनमेंट दी जाती थी और हम टेस्ट को डिस्कस करते थे, असाइनमेंट डिस्कस करते थे, उससे अंदाज़ा हो जाता था कि स्टूडेंट की प्रिपरेशन किस लेवल पे है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ़ आवर्स कम है कैफ की निस्बत, ठीक है, नंबर ऑफ़ आवर्स कम है और सिलेबस बहुत ज़्यादा है, यूँ समझ लीजिए चार गुना ज़्यादा है सिलेबस।
तो इसीलिए इतना टाइम नहीं होगा कि हम उस फ्रीक्वेंसी के साथ टेस्टिंग कर सके, उस फ्रीक्वेंसी के साथ मैं आपको होम असाइनमेंट दूं, आप करके आएँ और मैं उनको चेक करूं, ये पॉसिबल नहीं होगा। इसका अल्टरनेट क्या है? एक तो ये है कि आपको असाइनमेंट्स वगैरह जो दी जाएंगी आपने खुद से उनको वैल्यूएट करना है और मेरे साथ डिस्कशन करनी है या व्हाट्सएप ग्रुप में डिस्कशन करनी है। लेकिन आप लोगों का जो फीडबैक मुझ तक कैसे पहुंचेगा कि अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई कि नहीं हुई, वो इन क्विज की बेसिस पे होगा। आइडिया क्या है बेसिकली कि जो कुछ मैं पढ़ाऊँगा, जैसे I S A 200 मैंने आप लोगों के साथ आज शेयर किया, तो आज के आज ही क्लास के एंड पे मैं चंद एक क्वेश्चन कुछ पास पेपर से उठाऊंगा, कुछ स्टैंडर्ड से उठाऊंगा, कुछ आई कैप के जो रिसोर्सेज उन्होंने शेयर किया उनसे उठाऊंगा और आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा। इससे मुझे अंदाज़ा हो जाएगा कि आपकी अंडरस्टैंडिंग किस लेवल पे है और आप भी अटेंटिव होकर सुनेंगे। आपको अंदाज़ा होगा कि सर ने लेक्चर के एंड के ऊपर कुछ सात आठ क्वेश्चन पूछने हैं और उससे हमारी परफॉर्मेंस वैल्यूएट होगी, तो आप लेक्चर को भी ध्यान से सुनेंगे। और जब ये इस तरह के क्विज़ में भी जो पॉइंट्स होंगे उसकी डिस्कशन होगी, तो जब आप घर जाएंगे तो आप फील करेंगे कि आप के लिए उसको कवर करना, उस टॉपिक को रिवाइज़ करना आसान हो गया है। तो एक आपके साथ माइंड एडिशनल रिसोर्सेज की बात कर रहा हूँ, माइंड मैप शेयर करूँगा, फिर क्विज़, फिर उसके बाद नोट्स। नोट्स क्या हैं? ये हर स्टैंडर्ड की समरी है। देखिए स्टैंडर्ड असल में प्रैक्टिशनर्स के लिए बनाए गए हैं, स्टूडेंट्स के लिए नहीं बनाए गए। लेकिन चूंकि आप लोगों ने प्रैक्टिशनर बनना है इसलिए आपके लिए पढ़ना ये लाजमी है, ठीक है। पास होने के लिए याद रखिए स्टैंडर्ड का एक एक पैराग्राफ रेलिवेंट नहीं होता। स्टैंडर्ड की एक एक लाइन पढ़ना और समझना आपके लिए रेलिवेंट नहीं है, और ना ही आई कैप की ये प्रैक्टिस है कि वो रैंडमली किसी भी पैराग्राफ में से किसी भी लाइन के बारे में पूछ लेता है, ठीक है। बहुत कुछ स्टैंडर्ड अभी ऐसे भी हैं जिनमें 90% एरिया अनटच्ड है, आई कैप ने आज तक उसमें से क्वेश्चन नहीं पूछा, ठीक है। तो नोट्स का कंसेप्ट क्या है कि किसी एक स्टैंडर्ड के अंदर स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी रेलिवेंट चीज़ें हैं, जितने भी रेलिवेंट कंसेप्ट्स हैं, उन सबको निकाल दिया जाए, ठीक है। जो एक्सप्लेनेटरी मटेरियल है या जो इररेलिवेंट मटेरियल है उसको स्टैंडर्ड में रहने दिया जाए, और जो मेन उसकी जो समरी है वो निकाल के अलहदा से आप लोगों के साथ शेयर की जाए, ताकि आप उसके ऊपर फोकस करें। अगर आप उसके अलावा एडिशनल पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, लेकिन पहले अहम चीज़ें कवर करनी हैं, ठीक है। वरना नॉर्मली स्टूडेंट क्या होते हैं, देखें आप खुद प्रोफेशनल, आप इस चीज़ को समझेंगे। अगर मैं आपसे कहूँ कि स्टैंडर्ड, सारे स्टैंडर्ड पढ़ना है, इसमें फॉर एग्जांपल पचास स्टैंडर्ड्स हैं, डिफरेंट स्टैंडर्ड्स हैं, बजाय ये कि आप पहले पहले I S पहले वाले स्टैंडर्ड की इची बिची एक करें, फिर दूसरे वाले स्टैंडर्ड पे जाए, फिर तीसरे वाले स्टैंडर्ड पे जाए, इससे ज़्यादा बेहतर होता है कि पहले स्टैंडर्ड नंबर वन की अहम चीज़ें सारी कवर कर लें, फिर स्टैंडर्ड नंबर टू की अहम चीज़ें सारी कवर कर लें, फिर स्टैंडर्ड नंबर थ्री की सारी चीज़ें अहम कर, यानी प्रायोरिटी उन कंसेप्ट्स को देनी चाहिए जो ज़्यादा अहम है। अगर आप खुद से स्टैंडर्ड पढ़ेंगे ना, आपको नहीं पता कौन सा paragraph exam point of view से अहम है, कौन सा ज़्यादा अहम है, कौन सा कम अहम है। आप हर पैराग्राफ को इक्वली इंपॉर्टेंस दे रहे होंगे, जिसकी वजह से कुछ पैराग्राफ ओवर एम्फसाइज्ड हो रहे होंगे क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो अहम नहीं है। और बाज़ औक़ात स्टूडेंट एक ऐसे लफ्ज़ या ऐसी लाइन पे फंस जाते हैं जिसकी कोई रेलिवेंस नहीं होती एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैं क्या करूँगा, मेरा काम ये होगा कि स्टैंडर्ड में से अहम कंसेप्ट्स को निकालने हैं, मैंने उनकी समरी बनानी है और आपके साथ शेयर कर देनी है कि भाई आगे चलने इस स्टैंडर्ड के अंदर मज़ीद डिटेल में जाने से पहले ये कवर कर लो, ये कवर करोगे फिर इस स्टैंडर्ड में आगे जाओ, जितनी मर्जी है डिटेल में जाओ वो आपकी मर्जी है, लेकिन पहले इनको कवर कर लो ताकि हमारा रिस्क कवर हो जाए कि अहम चीज़ें हमने सारी कवर कर ली हैं। ये ना हो अहम स्टैंडर्ड अभी पेंडिंग है और किसी दूसरे स्टैंडर्ड में कम अहम चीज़ के ऊपर हम टाइम लगा रहे हैं। तो मेरी सजेशन आप लोगों के लिए यही होगी, ख़ास तौर पे जिन स्टूडेंट्स की अटैम्प्ट है, जो ये विंटर ट्वेंटी वन में अटैम्प्ट देना चाह रहे हैं, कि सबसे पहले आपने नोट्स को कवर करना है, इसमें से कंसेप्ट्स को अच्छे तरीके से रिटेन करना है, उसके बाद एडिशनल कोई रीडिंग करना चाहें कर सकते हैं।
सर
फिर जी जी
आपने ये क्विज का जो है सिस्टम बताया इसका मेथड लेकिन फिर इससे जो रिटन प्रैक्टिस है वो कैसे होगी?
जी जी नहीं, रिटन प्रैक्टिस जो है वो क्लास में नहीं हो सकेगी, ये मैं आपको फ्रैंकली बता रहा हूँ। हमारे पास इतना टाइम नहीं होगा। कोई सिर्फ आपके कंसेप्ट असेसमेंट के लिए है। रिटन प्रैक्टिस जो आपने करनी है वो आपने घर में खुद से करनी होगी। मैं आपको क्वेश्चन बता दिया करूँगा कि ये स्टैंडर्ड है ना, पास पेपर में इसका ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है। उस क्वेश्चन को करना आपने है, उस क्वेश्चन को, हाँ उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई कंसेप्ट समझ में नहीं आता, वो आप व्हाट्सएप ग्रुप में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। ठीक है, क्लास व्हाट्सएप ग्रुप बनाने का मकसद ये होगा कि आपकी जो भी क्वेश्चनिंग है ना वो ग्रुप में हो। क्लास में अगर हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ना, देखें हमारे, मैंने आपको पहले बताया सिलेबस ज़्यादा टाइम कम है। जब सिलेबस ज़्यादा हो टाइम कम हो तो उस वक्त प्लानिंग बहुत अहम होती है। तो आप लोगों की प्लानिंग जो है उसमें मैंने ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को इंश्योर करने की कोशिश की है कि हम कंसेप्ट्स को डिस्कस कर रहे हों। ठीक है, कंसेप्ट्स जो है हमारे वो कंप्रीहेंसिवली डिस्कस हो रहे हों। अगर हमने एक स्टैंडर्ड को क्लास में डिस्कस किया, फिर उसके रिटर्न क्वेश्चंस को भी क्लास में, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये कह दिया जी कल की क्लास में आपकी रिटर्न प्रैक्टिस होगी और दो क्वेश्चन दे दिए आपको रिटर्न प्रैक्टिस करने के लिए, तो नो डाउट आपकी रिटर्न प्रैक्टिस तो होगी, लेकिन हमारा एक दिन कम हो जाएगा, जिसकी वजह से शायद मुझे कुछ दूसरे स्टैंडर्ड जो है वो क्विकली कवर करवाने पड़े। तो प्रैक्टिस आप लोगों की जिम्मे, देखें आप लोग वो कैफ के बच्चे नहीं, अपने आप को कैफ के बच्चे ना समझे अब कि हम लिखेंगे, सर चेक करके हमें बताएंगे तो ही हमें पता चलेगा कि हमने क्वेश्चन ठीक किया कि गलत किया है। नहीं, अब आपने खुद लिखना है, इवेल्युएशन भी खुद करनी है आई कैप के सोल्यूशन के साथ, या जो मैं आपके साथ सोल्यूशन शेयर करूंगा, क्योंकि आई कैप के कुछ सोल्यूशन बाज़ का थोड़ा उसमें ऊंच नीच है, उनके साथ। हाँ, कंपेयर करने के बाद जो प्रॉब्लम आएगी उसके लिए मैं मौजूद हूँ, वो आप मेरे से डिस्कस करें। सर मेरे जहन में ये एडिशनल पॉइंट आया था, सोल्यूशन में नहीं है, बताए ये क्यों नहीं है, या सोल्यूशन में ये एडिशनल पॉइंट है, ये मेरे जहन में नहीं आया, बताएं आपने क्यों लिखा हुआ है, ये मैं करूँगा। लेकिन अगर आप ये एक्सपेक्ट करेंगे ना कि आप मुझे एक क्वेश्चन या टेस्ट या जो पेपर है वो रिटर्न फॉर्म में अटेम्प्ट करके मुझसे फीडबैक लेना चाहें, ये थोड़ा सा मुश्किल होगा। कम अज़ कम ये अब इन तीन चार महीनों में तो मुश्किल होगा। हाँ, जब हमारा सेशन कंप्लीट हो जाएगा उस वक्त एक महीना बचेगा, उस वक्त हमारे पास फ्री टाइम होता है, उस वक्त मैं आपके स्क्रिप्ट चेक कर सकूँगा। और बेसिकली मेरा ख्याल है ज़रूरत भी आपको उस वक्त ज़्यादा होगी जब आपकी कवरेज हो चुकी होगी, उस वक्त आप ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो ये बेसिकली जो क्विज़ होंगे ये आपके कंसेप्ट टेस्टिंग के लिए है, ताकि मुझे तसल्ली हो जाए कि मैंने जो कुछ भी आपको डिलीवर करना था, जो मेरा टारगेट था आज के लेक्चर का, वो मैंने डिलीवर कर दिया कि नहीं किया। ठीक है, रिटर्न प्रैक्टिस मैं आप लोगों को गाइड ज़रूर करूंगा कि ये ये क्वेश्चन आपने इस स्टैंडर्ड में से रिटर्न फॉर्म में अटेम्प्ट करना है। अटेम्प्ट आपने खुद करना होगा, कंपेयर सोल्यूशन के साथ खुद करना होगा, उसमें जो प्रॉब्लम्स हैं वो मेरे साथ डिस्कस करें। क्लियर होती है बात? आगे चलते हैं। देखें, अब, अब कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो टीचर आपको प्रोवाइड करना भी चाह रहा होता है, लेकिन लिमिटेशंस होती हैं, वो नहीं कर सकता, टाइम लिमिटेशंस हैं। मुझे खुद ये पता है कि अगर मैं अपने स्टूडेंट को वो लिख रहा है उसके सेंटेंस चेक करके उसे बताऊंगा ना ये सेंटेंस ऐसे नहीं ऐसे लिखना है, ये लफ्ज़ है, तो इम्प्रूवमेंट ज़रूर होगी ड्राफ्टिंग में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पास इतना टाइम नहीं है। हमें जो कॉलेज ने टाइम दिया है, ये टाइम भी जो बढ़ाया ये थोड़ा लड़ झगड़ के बढ़ाया है कि हमें मिल जाए। इससे ज़्यादा टाइम मिलना, अगर आप ज़्यादा सर्विसेज चाह रहे हैं उसके लिए ज़्यादा टाइम चाहिए और वो पॉसिबल नहीं होगा। ये चीज़ क्विज़ हो गया, नोट्स, हाँ ठीक है। अच्छा, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर रिवीजन, ये एक तजर्बा है, मे भी कामयाब हो मे भी नाकाम हो।
मैंने जो देखा है अपने एक्सपीरियंस से, जितना भी मेरा टीचिंग प्रोफेशन में बारह तेरह साल का एक्सपीरियंस है, स्टूडेंट के लिए जो सबसे बड़ा मसला होता है ना वो रिवीजन का होता है, ख़ासतौर पे आखिरी दिनों में रिवीजन का। याद करते हैं, बाद में भूल जाता है, फिर बर्डन ऐसा होता है रिवीजन के लिए टाइम कम मिलता है, पता नहीं चलता कब कितना किस चीज़ को रिवाइज़ करना है। और बहुत सी चीज़ें जो सेशन के दौरान में वो सीखते हैं, सेशन एंड तक वो भूल जाते हैं। रिवीजन हमेशा से एक प्रॉब्लम रही है। CFAP लेवल पे तो सिलेबस भी इतना ज़्यादा है कि उसको रिवाइज़ करना मुश्किल होता है। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा रिसर्च की कि गोरे इस चीज़ के ऊपर कैसे काम करते हैं, वो किस तरीके से स्टूडेंट्स को रिवीजन करवाते हैं या स्टूडेंट कंसेप्ट को कैसे रिटेन करते हैं। तो मुझे एक दो ऑप्शंस मिली, उनको मैंने एक्सप्लोर किया, मुझे अच्छी लगी। फर्स्ट टाइम मैं आप लोगों के साथ, आप लोगों के ऊपर ही एक्सपेरिमेंट करूँगा कि रिवीजन पर्पज़ के लिए एक सॉफ्टवेयर है, वो आपके साथ शेयर किया जाएगा। वो मैं आपको बता दूंगा क्या करना है, कैसे करना है। इसमें जो बेसिक कंसेप्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ। कंसेप्ट ये है, वो ये कहते हैं, रिसर्चर्स ये कहते हैं कि जब आप कोई नई चीज़ सीखते हैं ना, अगर आपको आप उसको 24 घंटे के अंदर अंदर रिवाइज़ नहीं करते ना, तो तकरीबन 50% भूल जाती है, और अगर 48 आवर्स में रिवाइज़ नहीं करेंगे तो 80-90% तक भूल जाएगी। तो उन्होंने बताया हुआ है कि कंसेप्ट्स को आपने किस किस इंटरवल के साथ रिवाइज़ करना है। ये ऐप बेसिकली क्या करेगी, इसके बैक एंड पे मैं कुछ कंसेप्ट्स बनाऊंगा। जैसे I S A two hundred है, इसमें है 25 कंसेप्ट्स। ये बनते हैं फ्लैश कार्ड्स, फ्लैश कार्ड के ज़रिए से काम करते हैं। अगर स्टैंडर्ड के अंदर 25 कंसेप्ट्स हैं, मैं 25 फ्लैश कार्ड बनाऊंगा, उसमें क्वेश्चन लिखूंगा, सोल्यूशन उसका बनाऊंगा। ठीक है, आपके मोबाइल पे वो एक पोर्टल है, उसमें मैं अपलोड कर दूंगा, वो आपके मोबाइल पे आ जाएगा। आप उसको एक्सेस करके आपसे वो किसी भी दिन में किसी भी वक्त 10-15 मिनट के लिए आपने उस ऐप को यूज़ करना है। वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा रैंडमली, आपने उसका आंसर देना है और ख़ुद से वैल्यूएट करना है कि आपने इसका आंसर सही दिया कि गलत किया, 20% ठीक दिया, 40%, 60%, 80% या 100%। खुद से रैंकिंग करनी होगी अपने आंसर की। पता चल जाता है एक क्वेश्चन में अगर उसने 5 पॉइंट पूछे हैं, मुझे 3 आते हैं, तो इसका मतलब है 60% मैं इस आंसर को जानता हूँ और मेरा एक्यूरेसी लेवल 60% है। आप 60% पे क्लिक करेंगे, वो अगला क्वेश्चन पूछेगा। ये बेसिकली बैक एंड पे वो आपका स्टैटिस्टिक्स मेंटेन कर रहा होगा। फिर अगले दिन आपने जिन क्वेश्चंस को गलत किया होगा ना, आपसे अगले दिन वो क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, जिनको आपने गलत किया होगा। और इसी तरह अगले दिन के आपके जो स्टैट होंगे करेक्ट होंगे, वो आपकी करेक्ट इनकरेक्ट, करेक्ट इनकरेक्ट दो कैटेगरीज बनाता जाएगा। हर अगले दिन वो आपके इनकरेक्ट जो सोल्यूशन क्वेश्चंस होंगे उनकी टेस्टिंग ज़्यादा करेगा और करेक्ट वाला जो बैच है उसकी टेस्टिंग भी करेगा लेकिन कम करेगा।
कंसेप्ट ये है कि आप जो कंसेप्ट गलत बता रहे हैं या जिसको भूल रहे हैं वो दोबारा टेस्ट होना चाहिए, और जिस कंसेप्ट के ऊपर आपकी ग्रिप है, स्ट्रॉन्ग है, उसको दोबारा टेस्ट नहीं होना चाहिए। तो ये बेसिकली एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड प्रोग्राम है जो आपके स्टैटिस्टिक मेंटेन करेगा। जब आप इसको यूज़ करेंगे ना तो एक्चुअल इसकी यूटिलिटी का अंदाज़ा आपको तब होगा। ठीक है, मैंने इसके ऊपर रिसर्च की और मेरे ख्याल में ये एक अच्छी ऑप्शन है, लेकिन बहरहाल आप लोगों के साथ जब शेयर करेंगे महीने डेढ़ महीने बाद इसका फीडबैक आपसे लिया जाएगा, उसके बाद डिटरमिन होगा कि वाकई ये किसी काम की है कि नहीं।
हर स्टूडेंट का अपना स्टेटिस्टिक होगा।
हाँ, हर स्टूडेंट का अपना स्टैटिस्टिक होगा, जाहिर है, क्योंकि आपके अपने प्लस माइनस होंगे, इन भाई के अपने प्लस माइनस होंगे, वो हर स्टूडेंट का अलग अलग होगा। फिर इसके बाद नेक्स्ट जो आपके साथ चीज़ मैंने शेयर करनी है वो है I S As, highlighted I S As. ये एक बड़ा काम है जो मुझे नहीं पता मैं कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, लेकिन मेरा इरादा है कि मैं ये करूँगा। है क्या कंसेप्ट कि आप लोगों का ज़्यादातर वक्त जो लगता है वो स्टैंडर्ड की रीडिंग पे लगता है, और इसमें आपने स्टैंडर्ड्स को हाईलाइट करना होता है। ठीक है, समटाइम स्टैंडर्ड्स को हाईलाइट करते हुए स्टूडेंट को नहीं पता होता। अब जैसे मुझे अंदाज़ा है कि मैंने इस वक्त सारे स्टैंडर्ड को गो थ्रू किया हुआ है, मुझे अंदाज़ा है कि I S A two hundred में कोई कंसेप्ट डिस्कस हुआ है ना, वो आगे चल के किसी और स्टैंडर्ड में कहाँ कहाँ डिस्कस हुआ है। तो यहाँ पे तो डिस्कस हुआ है, लेकिन आगे किसी और जगह भी डिस्कस हुआ है, मैं उसको यहाँ पे छोड़ दूंगा, किसी और जगह पे हाईलाइट करूँगा, आपको ये पता नहीं होगा, आप उसको यहाँ पे भी हाईलाइट कर लेंगे। प्लस कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अहम है, कुछ नहीं है, आपको इसका नहीं पता। आपके लिए हर वो कंसेप्ट अहम होगा जो शायद आपको समझ नहीं आया, आपको मुश्किल लगा, ठीक है, लेकिन हर वो कंसेप्ट अहम नहीं होता। एग्जाम इंपॉर्टेंस कुछ और होती है, कम्प्लेक्सिटी या डिफ़िकल्टी लेवल कुछ और होता है। तो चूँकि स्टूडेंट वैल्यूएट नहीं कर पाता कि स्टैंडर्ड में कौन कौन सी लाइन या सेंटेंस उसके काम आ सकता है, तो मैंने ये डिसाइड किया था कि मैं ख़ुद से स्टैंडर्ड सारा रीड करके उसको हाईलाइट करके आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, ताकि आपको पता चल जाए कि इस स्टैंडर्ड में क्या-क्या चीज़ अहम है। आप ख़ुद से अपनी जजमेंट ना लगाएं, क्योंकि डेफिनेटली मैं चाहे मतलब जैसे भी लूला लंगड़ा पढ़ाऊँगा आपको, लेकिन एक चीज़ कंफर्म है, कम अज़ कम आपसे ज़्यादा बेहतर लेवल पे हूँ कि स्टैंडर्ड को पढ़ने और एग्ज़ाम इंपॉर्टेंस को वैल्यूएट करने के लिए। तो बजाय ये कि आप अपनी जजमेंट लगाएं, आपने मेरी जजमेंट को यूज़ करना है और उसके ऊपर अपने स्टैंडर्ड्स में अपने पास हाईलाइट कर देने हैं। अगेन मैं पर्सनली इसको ज़रूरी नहीं समझता स्टैंडर्ड पढ़ाने, क्योंकि जो मैंने ऊपर कंसेप्ट आपके साथ शेयर कर दिए हैं वो मेरी असेसमेंट के मुताबिक सफिशेंट है। लेकिन फिर भी कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि नहीं सर, हमने स्टैंडर्ड को पढ़ना है, एतराज़ करते हैं और वो समझते हैं जब तक स्टैंडर्ड को नहीं पढ़ेंगे उनकी प्रिपरेशन कंप्लीट नहीं है। तो ये बेसिकली उन लोगों के लिए ये प्रोवाइड करूँगा मैं। अगेन मेरी कोशिश ये होगी कि हर स्टैंडर्ड आपको प्रोवाइड करूँ, लेकिन मैं भी हर स्टैंडर्ड प्रोवाइड ना कर सकूँ। तो जो स्टैंडर्ड मैं नहीं कर सकूँगा मैं आपको बता दूंगा कि भाईजान इसकी रीडिंग आपने खुद करनी है अगर करना चाहे तो।
लेकिन बहरहाल टारगेट मेरा यही है कि ये मैं आप लोगों के साथ खुद शेयर करूँ, आपका टाइम बच सके तो बेहतर है। जी जी
सर आपने अभी कहा कि एग्ज़ाम फोकस हमने स्टडी करनी है, लेकिन अगर आई कैप अप्रोच चेंज कर दे अगले एग्ज़ाम में।
देखिए, ये रिस्क हमें हमेशा लेना पड़ेगा। मैं इस चांस के ऊपर कि हो सकता है आई कैप अप्रोच चेंज कर दे, आपको दुनिया की हर अप्रोच के मुताबिक नहीं पढ़ा सकता। वो जब अप्रोच चेंज करेगा आइंदा से मैं पढ़ा दिया करूंगा, आइंदा से मैं पढ़ा, लेकिन जब तक, और देखें मैं फिर भी बात करूंगा, आप प्रोफेशनल हैं, आपको अंदाज़ा है किसी एक कंसेप्ट को टेस्ट करने के पचास तरीके हैं। May be I CAP M C Qs based paper बनाना शुरू कर दें, चांस है कि नहीं? अभी तक तो नहीं बनाया। क्या मुझे एमसीक्यू बेस्ड पेपर सामने रख के आपको तैयारी करवानी चाहिए? नहीं करवानी चाहिए। जब एमसीक्यू बेस्ड पेपर पूछेगा उसके बाद तैयारी करवाना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो हमने याद रखें, और आई कैप ऐसे नहीं करता कि एकदम से वो ज़मीन आसमान एक नहीं कर देगा।
नहीं सर, जो हम कह रहे हैं कि इम्पोर्टेंट सवाल है, अगर वो ना टेस्ट करे और जो कम इम्पोर्टेंस दे रहे हैं वो टेस्ट कर दे तो फिर?
मेरी जिम्मेदारी ये होगी, ये मेरी जिम्मेदारी है कि एक स्टैंडर्ड के अंदर जितने भी कंसेप्ट्स हैं वो सारे आपको पढ़ाने हैं, सिखाने, सारे कंसेप्ट्स, ये मेरी जिम्मेदारी। ये मैंने कहीं पे भी नहीं कहा कि सिर्फ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कराऊं, कंसेप्ट सारे, लेकिन एक कंसेप्ट भी स्टैंडर्ड में डिस्कस होता है ना अगर दस पैराग्राफ में, तो उसमें काम की चीज़ सिर्फ दो पैराग्राफ में होती है, बाकी आठ पैराग्राफ में भी वही कंसेप्ट डिस्कस हो रहा है, लेकिन उसमें काम की बात नहीं होती। मैं ये कह रहा हूं कि मैं वो चीज़ें नहीं करवाऊंगा, कंसेप्ट सारे, डेप्थ सिर्फ जो अहम है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो होगी, जो अहम नहीं है जिसमें वो फॉर एग्जांपल कोई कमेंट्री टाइप स्टार्ट कर देता है, वो मैं नहीं करवाऊंगा, ठीक है। ये मैं कह रहा हूँ, ये मेरी जिम्मेदारी है। देखें जाहिर है मेरा मेरा भी तो ये रिस्क है, मैं आप लोगों को सही नहीं पढ़ाऊंगा, आप कल को कहेंगे भाई जि, बाकी जिसे मर्जी पढ़ लेना, ये सर आसिफ के पास ना जाना, ठीक है। तो मुझे अपना, मेरा अपना रेपुटेशन रिस्क भी है, मुझे उसको भी कवर करना है। तो मैं ये हरगिज़ नहीं कह रहा कि मैं आपको कुछ पढ़ाऊंगा कुछ नहीं पढ़ाऊंगा, नहीं, कंसेप्ट सारे होंगे, लेकिन डेप्थ उतनी जितनी एग्जामिनर टेस्ट अभी तक कर रहा है। आगे और वैसे अकाउंटिंग में भी देखें, आपके साथ कोई शेयर करे या ना करे वो अलग चीज़ है, लेकिन अकाउंटिंग के सब्जेक्ट में भी इसी तरह होता है। एक स्टैंडर्ड है, आप उसको खोल के क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दे, ज़िंदगी खत्म हो जाए, उसके क्वेश्चन ना ख़त्म हो, इतने क्वेश्चन भी बन सकते हैं, आप खुद इस चीज़ को मानते हैं ना, लेकिन इतनी प्रैक्टिस नहीं करवाई जाती, आपको सिर्फ उतनी प्रैक्टिस करवाई जाती है जितनी करंट आई कैप के लेवल तक आप पेपर को अटैम्प्ट कर सकें। तो ये रिस्क थोड़ा बहुत तो हर अटैम्प्ट में होता है कि आई कैप डेप्थ को अपनी चेंज कर सकता है, ठीक है, लेकिन हमने उसके फिर लेवल को फॉलो करना होता है, या थोड़ा बहुत हम उससे एक्स्ट्रा तैयारी कर सकते हैं, ज़्यादा वेरिएशन नहीं कर सकते। और आई कैप भी नॉर्मली ऐसा नहीं करता कि बिल्कुल ही पलटा खा जाए।
आगे चलते हैं। कम अज़ कम ऑडिट के पेपर तो उसने आज तक ऐसा नहीं किया हुआ। प्री रिक्विजिट्स क्या हैं? इस कोर्स को पढ़ने के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं? CFAP 1 अकाउंटिंग। ये लाजमी नहीं है कि आप ऑडिट पढ़ रहे हैं आपने CFAP 1 पढ़ा हो, ये लाजमी नहीं है। साथ साथ पढ़ना भी लाजमी नहीं है। आप में से अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जो ऑडिट की क्लास CFAP 6 की क्लास ले रहा है, CFAP 1 उसने इस अटेम्प्ट में नहीं पढ़ना ना, वो भी पढ़ सकता है, ये कोर्स प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर आप पेपर देने जब जाएंगे ना, उस वक्त आपका CFAP 1 पढ़ा होना ज़रूरी है। यानी जब आप पेपर देने के लिए जा रहे होंगे, अगर अभी नहीं पढ़ा तो अगले सेशन में CFAP 1 पढ़ लीजिएगा। ऑडिट के पेपर में एक टॉपिक है रिपोर्टिंग का, उसमें हमने वैल्यूएशन करनी होती है, इम्पैक्ट ऑन रिपोर्ट क्या होगा। कैफ लेवल पे भी इस तरह के क्वेश्चन होते थे, इसी तरह का क्वेश्चन CFAP लेवल पे भी होगा, फ़र्क सिर्फ ये है कि थोड़ा कम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपका अकाउंटिंग नॉलेज होना ज़रूरी है रिपोर्टिंग वाले क्वेश्चन के लिए, ठीक है। और उसमें सम टाइम वैसे तो आ, हम फ्रीक्वेंटली जो सिचुएशन वो टेस्ट करता है या कर सकता है उसे कवर करते हैं अपने सिलेबस में, लेकिन फिर भी चांस होता है कि वो कोई ऐसी सिचुएशन ना पूछ ले जो कि इंटायरली अकाउंटिंग से रिलेट करती है और अभी तक नहीं पूछी। ऐसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए अकाउंटिंग का नॉलेज चाहिए होता है। तो जब आप पेपर देने के लिए जा रहे हों, जैसे फॉर एग्जांपल आपका किस अटेम्प्ट में अपियर होने का प्रोग्राम है? नेक्स्ट अटेम्प्ट, यानी कि विंटर 21, क्या आपने रिपोर्टिंग का पेपर पढ़ लिया है? पास है, शाबाश, पढ़ लिया है या इस अटेम्प्ट में पढ़ रहे हैं अगर, तो फिर आप बिल्कुल ठीक है, फिर आप कोर्स लीजिए। लेकिन अगर आप ये चाह रहे हैं कि आप जब अटेम्प्ट करें, पहले ऑडिट का पेपर पास कर लें, अटेम्प्ट कर लें, उसके बाद अकाउंटिंग का पेपर पढ़ेंगे, ये अप्रोच फिर गलत है। फॉलो कर रहे हैं क्या समझाना चाह रहा हूँ? ऑडिट पढ़ने के लिए अकाउंटिंग पढ़ा होना ज़रूरी नहीं है, ऑडिट का पेपर देने के लिए अकाउंटिंग पढ़ा होना ज़रूरी है। तो अगर अभी नहीं पढ़े लेकिन आगे टाइम है तो आपने अकाउंटिंग का पेपर पढ़ लेना है। वैसे क्लास में कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसने अभी तक अकाउंटिंग नहीं पढ़ी और इस सेशन में भी नहीं पढ़ रहा? नहीं, चलें ठीक है, गुड है। फिर क्या ऑडिट का पेपर पढ़ने के लिए, पास करने के लिए ऑडिट डिपार्टमेंट में आर्टिकल्स होना ज़रूरी हैं? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बाज़ औक़ात हमारा एक क्लाइंट था, मुझे आज तक याद है, इंश्योरेंस कंपनी, दो दो ढाई महीने उस क्लाइंट पे था मैं और उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करके कराची ऑफिस भिजवाई, मतलब वो जो फॉर्मेट होता था उसके मुताबिक।
उस अटैम्प्ट में रिपोर्टिंग में इंश्योरेंस कंपनी का ही क्वेश्चन आ गया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ। ढाई महीने क्लाइंट पे रहा था मैं, लेकिन अप्रोच ये होती है कि जी छापा मारना है जो पीछे लिखा हुआ है, मैं क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सका था। ठीक है, तो लाजमी नहीं कि अगर आप ऑडिट डिपार्टमेंट में आपके आर्टिकल्स हैं तो आप ऑडिट के हर क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर लेंगे। और इसी तरह ये भी लाजमी नहीं है कि अगर आप ऑडिट डिपार्टमेंट में नहीं है तो आप पेपर को पास ही नहीं कर सकते। ठीक है, जैसे टैक्स वाले, आप लोग ऑडिट डिपार्टमेंट वाले टैक्स पास कर सकते हैं बगैर टैक्स डिपार्टमेंट के आर्टिकल्स हुए, उसी तरह टैक्स वाले भी ऑडिट का पेपर पास कर सकते हैं। इसकी रीज़न क्या होती है? इसकी रीज़न होती है एग्जाम में आपकी प्रैक्टिस होती है नॉर्मल रेगुलर सिचुएशंस की, और एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है एक्सेप्शनल सिचुएशंस के, नॉर्मल सिचुएशन नहीं पूछता। आप में से जो ऑडिट के स्टूडेंट हैं वो शायद उन्होंने शायद ही ज़िंदगी में कभी मॉडिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस किया हो किसी क्लाइंट पे, लेकिन एग्जाम में हर क्वेश्चन मॉडिफाइड ओपिनियन का पूछता है। ये एक एग्जाम्पल है। उसी तरह डिफरेंट फ्रेमवर्क्स पूछता है। हमारे जो फ्रेमवर्क होते हैं नॉर्मली वो I F R S होते हैं, I F R S के मुताबिक हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करते हैं, ओपिनियन देते हैं, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो I F R S के अलावा अदर फ्रेमवर्क के ऊपर भी आएगा, जो प्रैक्टिस में शायद ही शाज़ व नादिर ही आपने कभी देखे हो। तो इसीलिए याद रखें इसमें दो कंसेप्ट छुपे हैं इस लाइन में। एक ये कि अगर आप ऑडिट डिपार्टमेंट के नहीं हैं स्टिल आप पेपर को पास कर सकते हैं, और दूसरा अगर आपके ऑडिट डिपार्टमेंट के आर्टिकल्स हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप बगैर पढ़े पास हो जाएंगे, नहीं, ठीक है, क्योंकि सिचुएशन ऐसी हैं दोनों का ही वास्ता नहीं पड़ा होता, तो दोनों के लिए तकरीबन एक, हाँ, जब कोई एक क्वेश्चन आता होता है प्रोसीजर डिसाइड करने वाला, प्रोसीजर डिटरमिन करने वाला, कि बताइए इस सिचुएशन में आप क्या सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे, इस क्वेश्चन में हेल्प हो जाती है उस स्टूडेंट को जिसके ऑडिट के आर्टिकल्स हैं, वरना नॉर्मली ज़्यादा सिग्निफिकेंट फ़र्क नहीं पड़ता। फिर इसके बाद जब मैं पढ़ाऊँगा तो किन अजम्पशंस के मुताबिक पढ़ाऊँगा, मेरी कुछ अजम्पशंस होंगी। एक कि आप ये सब्जेक्ट फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, मे बी कुछ स्टूडेंट ऐसे हों जो सेकंड टाइम पढ़ रहे हों, लेकिन मेरी अजम्पशन होगी कि आप पहली दफ़ा पढ़ रहे हैं और मैं इसी तरीके से आपको लेके चलूँगा। अब जो स्टूडेंट ऑलरेडी पढ़ चुके होते हैं वो थोड़ा सा बोर फील करते हैं लेक्चर को, ठीक है, लेकिन मेरा टारगेट क्या होगा, अजम्पशन क्या है कि फर्स्ट, क्योंकि क्लास में अगर एक स्टूडेंट भी ऐसा है जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहा है तो मेरी जिम्मेदारी है कि मैंने उसको भी साथ लेके चलना है। तो इसीलिए अजम्पशन ये होगी कि फ़र्स्ट टाइम आप पढ़ रहे हैं, और दूसरा आपने जो विंटर अटेम्प्ट है हमारी विंटर 21, इसमें अपीयर होना है, यानी जो प्रैक्टिस मटेरियल मैं आपके साथ शेयर करूंगा, जो आपको केस स्टडीज़ अटेम्प्ट करने के लिए दूंगा, वो आपने साथ साथ अटेम्प्ट करनी होंगी।
ठीक है, और आपने भी ये नहीं करना कि अच्छा चले मैं अगली अटैम्प्ट में पेपर दे रहा हूँ तो सर जो क्वेश्चन मुझे कह रहे हैं मैं नोट कर लेता हूँ, अटैम्प्ट अभी नहीं करता। अटैम्प्ट जिस दफ़ा मैंने पेपर में अपीयर होना होगा उस सेशन में मैं अटैम्प्ट कर लूँगा, ऐसे नहीं करना आपने, वरना आप सही तरीके से सीख नहीं सकेंगे। ठीक है, नेक्स्ट अटैम्प्ट अगर आपकी अटैम्प्ट नेक्स्ट है तो आपने इस काबिल होना है कि उस वक्त सिर्फ रिवीजन करें, कोई नई चीज़ सीखने वाली ना बाकी रहे।
सर ये प्री रेक्विजिट्स में अगर कैफ नाइन जो है वो भूल गया है तो फिर।
जी जी, मैं उसी की तरफ आ रहा हूँ। ये ये अगला कंसेप्ट यही है, नो प्रीवियस नॉलेज। इसका क्या मतलब है कि कैफ नाइन में आपने जो कुछ पढ़ा था ऑडिट के बारे में वो सब कुछ भूल चुके हैं। ये अजम्पशन लेके चलूँगा कि वो सब कुछ आप भूल चुके हैं, लेकिन याद रखें भूल चुके हैं, लेकिन आपको जब मैं रीडिंग करने के लिए कहूँगा तो आपने फिर वो रीडिंग भी करनी है, और रीडिंग करने से काफ़ी हद तक वो याद हो जाएगा। भूल चुके हो, लेकिन अजम्पशन क्या है, आपके पास मटेरियल मौजूद होगा। क्लास में कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके पास कैफ नाइन की बुक जो उन्होंने पढ़ी ऑडिट की वो मौजूद है? हाँ शाबाश। ये सारे स्टूडेंट्स जो हैं इनको काफ़ी हेल्प, ये अगर कुछ सब कुछ भी भूल चुके हैं ना कोई मसला नहीं है, वो अगर बुक इनके पास है जहाँ से पढ़ा था तो ये इसको पढ़ेंगे। मैं आपको बताता रहूँगा कि अच्छा ये जो स्टैंडर्ड है ना, असल में प्लान क्या है मेरा कि आपका जो कैफ नाइन का नॉलेज है ना, आपको वो रीडिंग के लिए दिया करूँगा कि भाई कल मैंने ये स्टैंडर्ड पढ़ाना है टू टेन, और ये टू टेन कैफ में हमने थोड़ा सा पढ़ा हुआ थर्टी परसेंट इस चैप्टर में, वहाँ से जाके कल रीडिंग करके आना। जब आप रीडिंग करके आएंगे तो उस वक्त आपका काफ़ी हद तक नॉलेज फ्रेश हो चुका होगा। मुझे उस बेसिक कंसेप्ट के ऊपर एडवांस कंसेप्ट बिल्ड करने में आसानी होगी। ठीक है, और अगर आ, मैं आपके वो मटेरियल यूज़ नहीं करता जो आपने कैफ लेवल पे यूज़ किया है, तो फिर मुझे बेसिक कंसेप्ट भी क्लास में खुद बताने होंगे, उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। तो नो डाउट मैं बेसिक कंसेप्ट भी शेयर करूंगा, लेकिन अगर आप रीड करके आएंगे तो मेरे लिए भी आसानी होगी, आपके लिए भी आसानी होगी। ठीक है, तो अजम्पशन ये है कि आप पिछला कैफ नाइन का सारा भूल चुके हैं, लेकिन आपके पास स्टडी मटेरियल मौजूद है। अगर नहीं भी मौजूद, परेशानी की बात नहीं है। आप जितने जिस बुक से तैयारी की है वो बुक जाहिर अभी भी मार्केट में होगी, एडिशन चेंज होता है और उसमें कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा, उम्मीद है। कुछ फ़र्क हुआ भी तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आपने उस बुक को बाय कर लेना है, उसका लेटेस्ट एडिशन, और उसके मुताबिक जो कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा जिस जगह पे हूँ उसको रीड करके आ जाइएगा। ठीक है, तो ये काम आपने करना होगा रीडिंग वाला। अच्छा, जैसे अब ये देखिए कल के लिए ये आपके सिलेबस ओवरव्यू मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन Pre reading of next lecture ये हमने साथ में शेयर कर दिया है। ये हर लेक्चर में मैं आपके साथ शेयर किया करूँगा। इसका मतलब क्या है? क्या आपने कल क्लास में आने से पहले ये चीज़ें रीड करके आनी है। ये जो चीज़ें आपके साथ प्री रीडिंग वाली शेयर कर रहा हूँ, ये आपकी कैफ लेवल की बुक्स हैं, ठीक है, कैफ लेवल की बुक्स हैं। वहाँ पे आपने कंसेप्ट्स जो है जितने भी सीखे होंगे उनको पढ़ के आएंगे, उनको मैं फिर CFAP लेवल पे यूटिलाइज करूँगा। नोट कर लीजिए, अगर आपने राइज बुक यूज़ की थी कैफ लेवल पे तो राइज की बुक में चैप्टर वन और चैप्टर टू, ये दो चैप्टर पढ़ के आने हैं। अगर आपने आई कैप की बुक यूज़ की थी तो आई कैप की बुक में ये रेफरेंसेस हैं, पैराग्राफ रेफरेंसेस जो आपने पढ़ के आने हैं। अच्छा, इसमें नोट कर लीजिए, पैराग्राफ रेफरेंस हमने किस लिए दिए हैं। आई कैप की बुक अगर आप देखेंगे उसमें चैप्टर्स हैं, हर चैप्टर के सेक्शन है, सेक्शन वन टू थ्री, और सेक, हर सेक्शन के अंदर पैराग्राफ है two point one, two point two, two point three. तो इसका मतलब यह है इस रेफरेंस का कि आई कैप की बुक में आपने चैप्टर नंबर वन पे जाना है, उसमें सेक्शन वन पॉइंट वन से लेके सेक्शन वन पॉइंट फाइव तक रीड करना है। ये अंडरस्टैंड कर रहे हैं रेफरेंसिंग को? उसी तरह आई कैप की बुक में पहला डिजिट चैप्टर नंबर शो कर रहा है, दूसरा डिजिट सेक्शन नंबर, तीसरा डिजिट पैराग्राफ नंबर शो कर रहा है। फिर इसके बाद आपने आई कैप की बुक के चैप्टर वन पे ही सेक्शन टू पॉइंट वन से लेके टू पॉइंट थ्री तक रीड करना है। फिर चैप्टर इसी तरह आगे, फिर चैप्टर थ्री में सेक्शन वन पॉइंट फोर रीड करना है, फिर चैप्टर फोर्टीन में सेक्शन फोर पॉइंट टू रीड करना है। इनमें वो रेलिवेंट कंसेप्ट्स हैं जो हमने अगले दिन यूज करने हैं, ये नहीं कि डिस्कस करने हैं, ये तो कैफ लेवल का है, लेकिन इस कंसेप्ट की बेस के ऊपर मैंने एडवांस कंसेप्ट बिल्ड करना है। ये आपके लिए रीडिंग करना ज़रूरी है। रीडिंग करके आएंगे आपके लिए आसानी होगी, ठीक है। रीडिंग नहीं भी करके आएंगे तो जाहिर है कंसेप्ट CFAP लेवल के मैंने सारे डिस्कस करने हैं, लेकिन फिर आपको थोड़ा सा क्विक लर्नर होना पड़ेगा कि चीज़ें क्लास में जल्दी पिक करनी होगी, बेस बनी होगी, वार्म अप होंगे आप, आपके लिए भी आसानी है, मेरे लिए भी आसानी है। जी ये क्लियर हो गया। चलिए अब सिलेबस ओवरव्यू मैंने CFAP सिक्स का आपके साथ शेयर करना है। यहाँ तक कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो पूछ लें।
सर आपकी कोई बुक है?
अच्छा, बुक लास्ट नोट्स थे बेसिकली लास्ट सेशन में, वो नोट्स मैंने स्टार्ट में स्टूडेंट के साथ शेयर कर दिए थे, लेकिन उनका नुकसान मुझे हुआ था। मुझे ये हुआ था कि मुझे पता चल गया मैंने बुक फॉर्म में स्टूडेंट को सबको शेयर कर दिया है, मुझे अब सारे सेशन में स्टूडेंट को कोई नोट्स नहीं देने, मैं पूरे सेशन में कोई मेहनत नहीं कर सका।
ठीक है, मुझे जब आपको साथ साथ नोट्स दूंगा ना तो उसमें होगा क्या, मैं पहले खुद स्टैंडर्ड पढ़ूंगा, उसमें जो इम्प्रूवमेंट होगी नोट्स में ऐड करूंगा, फिर आपके साथ शेयर करूंगा। अगर मैं आपको अभी भी पॉसिबल है कि मैं बुक फॉर्म में सारी चीज़ें आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं अभी शेयर करूँगा ना तो फिर मैं वीकली बेसिस के ऊपर जो मैंने मेहनत करनी होती है और नोट्स को थोड़ा इम्प्रूव करना होता है वो नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि मुझे पता है स्टूडेंट को तो मैंने सारा कुछ दे दिया, अब क्या उसमें चेंज करना मैंने। तो मैं इसीलिए अपने बेनिफिट के लिए, और जाहिर है अगर वो जो मटीरियल स्टडी मटीरियल इंप्रूव होगा तो उसमें आप लोगों का भी बेनिफिट होगा, आपको स्टार्ट में बुक फॉर्म में अभी नहीं दे रहा, ठीक है, आपको साथ साथ हर स्टैंडर्ड के नोट्स क्लास में मिलते जाएंगे। ठीक है, ये जितने भी मैंने आपके साथ रिसोर्सेज का है शेयर, ये सारे के सारे आपको प्रोवाइड करना सॉफ्ट फॉर्म में या हार्ड फॉर्म में, ये मेरी जिम्मेदारी है और मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। लेकिन बेहतर यही है कि हाँ, मैं इसे अभी मतलब मेरी असेसमेंट के मुताबिक कि बुक फॉर्म में स्टार्ट में ना दूँ, बल्कि साथ साथ इम्प्रूव करके चीज़ें चेंज करके क्वेश्चन जो भी है डाल के सोल्यूशन वगैरह चेंज करके आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँ, वो ज़्यादा बेहतर है। तो इन शॉर्ट आपके क्वेश्चन का आंसर है नहीं, बुक अवेलेबल नहीं है। ठीक है, आपको नोट्स साथ साथ अवेलेबल होंगे। आई कैप की बुक बिल्कुल नहीं लेनी आपने, सॉफ्ट कॉपी में डाउनलोड कर लें, कोई फ़ायदा नहीं है उसका। स्टैंडर्ड ले लेने चाहिए, स्टैंडर्ड ले लेने आपने, लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, स्टैंडर्ड आपने एहतियात से उसके ऊपर एक लफ्ज़ भी नहीं लिखना। ठीक है, स्टैंडर्ड के ऊपर आपको होता है राइटिंग, स्टैंडर्ड में आपने क्या कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा कोई काम नहीं करना। तो आप स्टैंडर्ड ले लीजिए, मैं जैसे जैसे आपको स्टैंडर्ड पढ़ाऊँ, हाईलाइट क्या पोर्शन करना है आपके साथ शेयर करूँगा, आप उसके ऊपर हाईलाइट करते रहिएगा, उसकी रीडिंग भी कर सकते हैं आप वीकेंड पे। ठीक है, स्टैंडर्ड ले लें, बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। वो सॉफ्ट कॉपी में आई कैप की बुक डाउनलोड कर लें, बल्कि मैं व्हाट्सएप ग्रुप में आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगा, डाउनलोड करके रख लें। मे भी कभी मुझे उसमें कोई क्वेश्चन अच्छा लगे तो मैं आपको ये बता दूँ, क्योंकि आई कैप का जो क्वेश्चन बैंक है उसमें कुछ एडिशनल क्वेश्चंस हैं। ठीक है, वो मैं आपको रेफ़र कर दूंगा कि यार ये वाला क्वेश्चन आपने अब अटैम्प्ट करना है, उसको अटैम्प्ट कर लीजिएगा। हार्ड फॉर्म में बाय करने की ज़रूरत नहीं है आपकी बुक, स्टैंडर्ड कर लें उस। और कोई क्वेश्चन? जी।
स्टैंडर्ड्स अगर अभी ले लेते हैं और पेपर अगर अभी लेट है तो फिर चेंज हो जाते हैं स्टैंडर्ड?
स्टैंडर्ड चेंज हो सकता है, लेकिन स्टैंडर्ड में ऐसा नहीं होता कि सारे के सारे स्टैंडर्ड चेंज हो जाते हैं। स्टैंडर्ड क्या होगा, एक या दो स्टैंडर्ड चेंज होंगे, और ये नेचुरल प्रोसेस होता है, ये हर अटैम्प्ट में हर साल होता रहता है कि आईफैक जाहिर है फारिग नहीं बैठना होता उसने, उसने कोई ना कोई जो भी इशू सामने आते हैं रिवीजन करता रहता है। तो ये एक नेचुरल प्रोसेस होता है किसी भी प्रोफेशनल में डेवलपमेंट का। तो at any point of time एक दो स्टैंडर्ड, एक दो स्टैंडर्ड रिवाइज होते रहते हैं, लेकिन अगर आप पचास स्टैंडर्ड पढ़ रहे हैं उसमें दो स्टैंडर्ड रिवाइज भी हो गए, इससे क्या फ़र्क पड़ता है, बाकी के अड़तालीस तो आपके बिल्कुल ठीक है, इसलिए स्टैंडर्ड बिल्कुल ले लीजिए। ठीक है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जब आप अगर एक साल के बाद भी अटैम्प्ट देंगे ना तो मेरी असेसमेंट के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा दो स्टैंडर्ड रिवाइज हुए होंगे, इससे ज़्यादा रिवीजन नहीं हुई होगी। ठीक है, और जो दो स्टैंडर्ड रिवाइज होंगे उनमें भी अगर बाद में आके आप हमारे साथ शेयर करते हैं कि सर मैंने इस अटैम्प्ट में क्लासेस ली थी, अब मैं पेपर देने जा रहा हूँ, बताइए इस एक साल के दौरान में क्या चेंजेस आई हैं, हम आपके साथ चेंजेस शेयर कर देंगे।
ठीक है, तो ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि स्टैंडर्ड रिवाइज होकर दोबारा क्लासेस लेनी पड़ेगी, बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, वो सिर्फ चंद एक इक्का दुक्का स्टैंडर्ड चेंज होते हैं और उस स्टैंडर्ड के अंदर भी सिर्फ चंद एक चेंजेस होती है, पूरे का पूरा स्टैंडर्ड रिवाइज नहीं होता कभी कि हर पैराग्राफ रिवाइज हो गया, ऐसे नहीं होता। क्लियर हो गया क्वेश्चन का आंसर? और कोई क्वेश्चन? चलिए अब मैं आपके साथ सिलेबस शेयर कर दूं, हम करने क्या जा रहे हैं। देखें, कैफ लेवल पे हमारे सिलेबस में सिर्फ एक इंगेजमेंट थी, प्रोफेशनल इंगेजमेंट, वो थी ऑडिट। CFAP लेवल पे हमारे सिलेबस में various types of assurance engagement है और नॉन एश्योरेंस एंगेजमेंट भी है। सबसे पहली प्रॉब्लम जो आती है ना, वो ये कि आई कैप क्वेश्चन किसी भी इंगेजमेंट से पूछ सकता है, एश्योरेंस एंगेजमेंट से भी, नॉन एश्योरेंस एंगेजमेंट से भी। और स्टूडेंट ने चूँकि ज़्यादातर ऑडिट एंगेजमेंट को पढ़ा होता है, वो ऑडिट एंगेजमेंट के मुताबिक आंसर दे देते हैं। हालांकि कुछ केस इवन एक ही सिचुएशन ऑडिट एंगेजमेंट में उसका आंसर कुछ और है और रिव्यू एंगेजमेंट हो तो उसका आंसर कुछ और है। लेकिन इस तरह की चीज़ें के टाइप ऑफ एंगेजमेंट चेंज होने से कंसेप्ट कैसे चेंज होता है, स्टूडेंट को ये क्लियर नहीं होते, जिसकी वजह से वो मार खाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो पहले दिन क्लियर करना है, आज के लेक्चर में आप और कुछ भी ना सीखें, सिर्फ एक ये चीज़ सीख लें तो आज के लेक्चर में सफिशिएंट लर्निंग होगी आपकी। क्या कि हमारे सिलेबस में वेरियस टाइप्स ऑफ एंगेजमेंट है, एश्योरेंस एंगेजमेंट भी, नॉन एश्योरेंस एंगेजमेंट भी। एग्जाम में हमने किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करना है ना, तो सॉल्व करने से पहले ये डिसीजन कर लेना है कि ये क्वेश्चन किस टाइप ऑफ एंगेजमेंट का है, ये ऑडिट का है या रिव्यू का है, एग्रीड अपॉन प्रोसीजर है, कंपाइलेशन है, प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, क्या कौन सा क्वेश्चन है, ये डिसीजन करना है। उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करना है। Same situation different types of engagement में डिफरेंट तरीके से डील की जाती है। ठीक है, तो सिचुएशन की बेस पे डिसीजन नहीं होता, डिसीजन किस बेस पे होता है, टाइप ऑफ एंगेजमेंट पहले देखनी है, टाइप ऑफ एंगेजमेंट पहले, और उसके बाद फिर आपने देखना है कि सिचुएशन कौन सी है और इसको कैसे सॉल्व करना है। तो जो मोस्ट डेडली मिस्टेक है मेरी असेसमेंट के मुताबिक, जो स्टूडेंट एग्जाम क्वेश्चन में करता है, वो ये है कि टाइप ऑफ एंगेजमेंट को इग्नोर कर देता है। तो एक चीज़ आप अभी कहीं ना कहीं लिख लें कि हर एग्जाम क्वेश्चन में आपने टाइप ऑफ एंगेजमेंट को ज़रूर नोट करना है, ज़रूर नोट करना है, और वो क्वेश्चन में बताता है। ठीक है, always notice type of engagement in exam question.
ठीक है, क्योंकि जो हमसे वो प्रोसीजर पूछ रहा होता है और इम्पैक्ट ऑन रिपोर्ट पूछ रहा होता है, वो इंगेजमेंट टू इंगेजमेंट डिफरेंट है। ठीक है, इंगेजमेंट टू इंगेजमेंट डिफरेंट है। जैसे छोटी सी एग्जांपल आपके साथ शेयर, ऑडिट इंगेजमेंट हो, स्टॉक काउंट नहीं किया, क्या होगा? स्कोप लिमिटेशन। ठीक है, लेकिन मैं भी यही सिचुएशन वो किसी और इंगेजमेंट में पूछे, फॉर एग्जांपल रिव्यू इंगेजमेंट में प्रोसीजर लिमिटेड होते हैं, ठीक है, उसमें हो सकता है हम इसको स्कोप लिमिटेशन में ना लेके जाए, रिक्वायर्ड नहीं है। तो केस टू केस भी इम्पैक्ट डिफरेंट होता है और इंगेजमेंट टू इंगेजमेंट भी डिफरेंट होता है। तो आइंदा आपने जब कभी क्वेश्चन कोई भी सॉल्व करना है अपनी ज़िंदगी में, पहला क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे उससे पहले आपने सिचुएशन देख लेनी है। ज़्यादातर क्वेश्चन ऑडिट इंगेजमेंट की बेस पे होते हैं, मोर देन तकरीबन सेवेंटी परसेंट करीब हमारा जो पेपर होता है वो ऑडिट इंगेजमेंट के ऊपर बेस कर रहा होता है, लेकिन थर्टी परसेंट अदर इंगेजमेंट्स के ऊपर भी होता है। तो आपने नोट करना है। टाइप्स ऑफ इंगेजमेंट, जो बड़ी टाइप्स ऑफ इंगेजमेंट है वो है हमारी दो, एश्योरेंस इंगेजमेंट या एश्योरेंस सर्विसेज और non assurance services. Assurance services कौन सी हैं? रीजनेबल और लिमिटेड एश्योरेंस। ये आपने पढ़ा हुआ ना, reasonable assurance, limited assurance, absolute assurance. कौन सी एश्योरेंस प्रोवाइड नहीं की जा सकती? एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं। और रीजनेबल और लिमिटेड दोनों में से कौन सी कंपैरेटिवली हाई है? रीजनेबल। ठीक है, तो एश्योरेंस सर्विसेज रीजनेबल भी हो सकती है, लिमिटेड भी हो सकती है। एश्योरेंस सर्विसेज में हम हिस्टोरिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को भी वेरीफाई कर सकते हैं, प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को भी वेरीफाई कर सकते हैं और अदर इंफॉर्मेशन को भी वेरीफाई कर सकते हैं। हिस्टोरिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होती है? टाइप सुन लीजिए। एश्योरेंस का मतलब क्या है? हमने वेरीफाई करना है किसी चीज़ को। लेवल ऑफ एश्योरेंस का मतलब क्या है? किस हद तक जाके वेरीफाई करना है, हाई लेवल पे जाके करना है, मॉडरेट लेवल पे जाके करना है। ये एक चीज़ अलग है। यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन की गई है वो ये कि आप किस चीज़ को वेरीफाई कर रहे हैं, आप किस चीज़ को वेरीफाई कर रहे हैं। ये है वेरिफिकेशन किस लेवल की है, किस एक्सटेंट की है। रीजनेबल एश्योरेंस या लिमिटेड एश्योरेंस का मतलब क्या है कि वेरिफिकेशन किस एक्सटेंट, किस लेवल की है। और यहाँ पे नीचे जो क्लासिफिकेशन दी गई है इसका मतलब क्या है कि वेरिफिकेशन किस चीज़ की कर रहे हैं।
हिस्टोरिकल फाइनेंशियल स्टेट, हिस्टोरिकल से क्या मुराद है? प्रीवियस पीरियड की, जो जो पीरियड गुजर चुका है उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट, क्या वो वेरीफाई कर सकते हैं हम? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या प्रोस्पेक्टिव यानी अगले साल की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को हम वेरीफाई कर सकते हैं? अगले, जैसे बजट, क्या वेरीफाई? यस कर सकते हैं वेरीफाई इसको। इसको कहते हैं, इसको हिस्टोरिकल नहीं कहते, प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन कहते हैं। और याद रखिएगा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का लफ्ज़ हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के लिए है जो पास्ट की बेस पे बनी होती है, ठीक है। जब हम प्रोस्पेक्टिव की बात करते हैं जो फ्यूचर से रिलेटेड होगी, उनके लिए हम वर्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं यूज़ करते, क्या यूज़ करते हैं? फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। तो क्या हम फ्यूचर के बेस पे बनी हुई अजम्पशंस, प्रोजेक्शंस की बेस पे बनी हुई फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को वेरीफाई कर सकते हैं? यस कर सकते हैं। अच्छा, इन दोनों में मुझे बताइए सिमिलैरिटी क्या है? ये दोनों फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन पे बेस कर रही हैं, हिस्टोरिकल भी प्रोस्पेक्टिव भी। दोनों में हो सकता है सेल्स हो, कॉस्ट ऑफ सेल्स हो, एक्सपेंसेस हो, एसेट्स हो, लाइबिलिटीज हो। फर्क क्या है? इसमें पास्ट की ट्रांजैक्शन है, प्रोस्पेक्टिव में फ्यूचर की ट्रांजैक्शन, फ्यूचर की ट्रांजैक्शंस को प्रोजेक्ट किया जाता है। अच्छा, मैं थोड़ा सा कंसेप्ट भी बिल्ड करता जाऊं। स्टैंडर्ड कहता है इसमें आप दिल खोल के चाहे रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करें, चाहे लिमिटेड एश्योरेंस प्रोवाइड करें। इसमें भी कहता है प्रोवाइड करने को आप रीजनेबल एश्योरेंस भी प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन अवॉइड कीजिए और लिमिटेड एश्योरेंस प्रोवाइड कीजिए। क्यों कहता है भला? फ्यूचर बेस्ड है और फ्यूचर को हम एक्यूरेटली प्रेडिक्ट नहीं कर सकते जितना एक्यूरेटली पास्ट को हम कैलकुलेट कर सकते हैं या वेरीफाई कर सकते हैं। तो इस पे नॉर्मली प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन पे नॉर्मली लिमिटेड एश्योरेंस प्रोवाइड की जाती है। आगे चलें, ये क्या है? ये है एक, ये है financial and non financial assertions. अच्छा, मुझे ये बताइए, हम सिर्फ फाइनेंशियल चीज़ें वेरीफाई कर सकते हैं या नॉन फाइनेंशियल भी? नॉन फाइनेंशियल की एग्जांपल सुनिए। फ़र्ज़ कीजिए क्लाइंट ने ये कहा कि हम एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करने में कोई जेंडर बायस नहीं रखते। उसने अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किसी जगह ये इंफॉर्मेशन दे दी, या इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन हो सकती है।
हम फिगर्स को तो वेरीफाई कर सकते हैं, क्या इस स्टेटमेंट को वेरीफाई कर सकते हैं? यस कीजिए, बिल्कुल कर सकते हैं। ये नॉन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है लेकिन इसको कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर कोई ऐसी स्टेटमेंट हो जो फाइनेंशियल से रिलेट करती है, फॉर एग्जांपल उसने ये लिखा हो कि, यहाँ चलिए नॉन फाइनेंशियल की दूसरी एग्जांपल, वो स्टेटमेंट लिख देता है हम अपनी फैक्ट्री में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक जितने भी सेफ्टी मेजर ज़रूरी हैं वो सारे इम्प्लीमेंट करते हैं। ये एक लाइन उसने अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिख दी या किसी और रिपोर्ट में लिख दी, किसी जगह लिख दी। क्या हम इस लाइन को वेरीफाई कर सकते हैं? इसका जवाब है यस, बिल्कुल कर सकते हैं। आप ये ना समझिए कि हम सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के एक्सपर्ट हैं, हम सिर्फ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के एक्सपर्ट हैं। नहीं नहीं, हमारे सामने दुनिया की कोई भी स्टेटमेंट आ जाए हम उसको वेरीफाई कर सकते हैं। ये कंसेप्ट जहन में रखना है आपने, वो चाहे फाइनेंशियल हो चाहे नॉन फाइनेंशियल हो, कोई भी सेंटेंस अगर आप दे दें, कोई भी सेंटेंस लिखा हो, जहन में रखिएगा हम उसको वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन पूरी इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट वगैरह पास की, ये फ्यूचर से रिलेटेड, ये पूरी की पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं होती, ठीक है। ये नॉर्मली कोई ना कोई एक स्टेटमेंट होती है जिसे नाम दिया जाता है अजर्शन का, अजर्शन, अजर्शन का। क्लाइंट ने वो एग्जाम में कह देगा क्लाइंट ने ये स्टेटमेंट दिया, बताओ वेरीफाई कर सकते हो? हम कहेंगे बिल्कुल कर सकते हैं। कहेगा बताओ कैसे वेरीफाई करोगे? तो हम इसको, ये पूरी फाइनेंशियल, टिपिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं होती कि इनकम स्टेटमेंट लगी होगी, बैलेंस शीट लगी होगी, नहीं होगी, ये सिर्फ एक आधी लाइन होगी, स्टेटमेंट होगी, ठीक है, कि हमारे फॉर एग्जांपल हमारे पास आ, हमारी पाकिस्तान में 250 ब्रांचेस हैं, ये स्टेटमेंट है। वो कहेगा अब इसके ऊपर रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करो, क्या कर सकते हैं? क्या, कैसे करेंगे, क्या प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे? हम कुछ ना कुछ लिखेंगे। हमने क्लाइंट से लिस्ट ली, हमने जाके फिजिकली सैंपल बेस पे कुछ ब्रांचेस को टेस्ट किया वगैरह वगैरह, हमने देखा उसके रिजल्ट्स जो थे वो कंसोलिडेटेड जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर हो रही थी हेड ऑफिस लेवल पे उसमें इनकॉर्पोरेट हो रहे हैं कि नहीं, वगैरह वगैरह। तो याद रखिएगा हम सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बल्कि डिफरेंट अजर्शंस भी वेरीफाई कर सकते हैं। ये स्टैंडर्ड उससे रिलेट करता है I S A 3000 primarily, ये हमें बताता है कि किस तरीके से वेरिफिकेशन करनी है।
ये होगी तीन एग्जाम्पल हमारी एश्योरेंस सर्विसेज की। यहाँ तक समझ आती है? अभी तक क्या सीखा एश्योरेंस सर्विसेज में? लेवल ऑफ एश्योरेंस क्या हो सकते हैं? रीजनेबल भी, लिमिटेड भी। ये तो हो गया level of assurance. Subject matter क्या हो सकता है? सब्जेक्ट मैटर किसको कहते हैं? जिसको वेरीफाई कर रहे हैं। सब्जेक्ट मैटर क्या हो सकता है? ये हो सकता है हिस्टोरिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हो, ये हो सकता है प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हो, ये हो सकता है कोई भी एजर्शन हो, कोई भी एजर्शन, कोई भी स्टेटमेंट मैनेजमेंट की उसने कहीं पे भी दी है, एनुअल रिपोर्ट में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, अपनी वेबसाइट पे, हम उसको वेरीफाई कर सकते हैं। ये तीन तरह के सब्जेक्ट मैटर हमारे होंगे एश्योरेंस एंगेजमेंट में। क्लियर हो गया यहाँ तक? आगे जी जी
सर यहाँ तो हिस्टोरिकल ये जो इंफॉर्मेशन है इस पर तो कोई एक्सपेंस अक्रू हुआ उसे वेरीफाई कर सकते हैं। ये प्रोस्पेक्टिव के अंदर कैसे
हाँ, ये ये इस स्टैंडर्ड में जाके यही चीज़ें तो सीखनी है। नहीं वो अभी थोड़ी मैं सिखा दूंगा, यहाँ अभी थोड़ी सिखा, इस स्टैंडर्ड में जाके सीखें।
नहीं वो
हो सकती हैं। हम देखते हैं अजम्पशन रीजनेबल है कि नहीं। मैं आपसे कहता हूँ मेरी अगले सेशन की जो सैलरी इनकम होगी वो होगी फॉर एग्जांपल दस लाख होगी। आप वेरीफाई कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते? अल्लाह के बंदे क्यों नहीं कर सकते? आप कहेंगे सर आपकी अब देखिए प्रोसीजर क्या होंगे, प्रोसीजर इसी तरह एग्जाम में बनाने हैं। आप कहेंगे सर आपकी एग्जिस्टिंग पर मंथ सैलरी कितनी है, ठीक है, मैं कहूँगा एक लाख। आप कहेंगे सर इसको छः से मल्टीप्लाई करें छः लाख बनते हैं, तो मैं कहूँगा वो तो कैफ की है ना, इसमें CFAP की ऐड नहीं हुई वो भी ऐड करें, इसमें ईद का बोनस ऐड नहीं वो भी ऐड करें। आप कहेंगे अच्छा फिर ईद के बोनस की अप्रूवल देखनी पड़ेगी, ठीक है, देखना पड़ेगा कि आपकी अगले सेशन की CFAP की रजिस्ट्रेशन हुई है कि नहीं हुई। ये तो नहीं कि राइज प्लान कर रहा है कि किसी और टीचर को। ये प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे, वेरीफाई कर सकते हैं। ये छोड़ दें, मैंने आपको बताया आप दुनिया की हर चीज़, कंसेप्ट क्या पिक करना है आपने, दुनिया की हर चीज़ वेरीफाई कर सकते हैं, कर सकते हैं आप वेरीफाई। हालांकि ये स्टेटमेंट थोड़ी सी गलत है, लेकिन कंसेप्ट क्या बिल्ड करना है, हम दुनिया की हर चीज़ वेरीफाई कर सकते हैं। मैं आपसे कहता हूं इसकी कास्ट वेरीफाई करें, कर सकते हैं, ये तो सिंपल है ना, ये तो आप कैफ लेवल में भी सीखते रहे। उसी तरह हर चीज़ वेरीफाई हो सकती है। इवन अगर आपसे एग्जाम में कहता है ना कि क्लाइंट ने कैसी प्रोडक्ट लॉन्च करनी है, कैश फ्लो फॉरकास्ट बनाए हैं जो आ, पहली दफ़ा लॉन्च कर रहा है, वेरीफाई करें उसकी सेल्स क्या होगी, उसके एक्सपेंसेस क्या होंगे, क्या वेरीफाई कर सकते हैं? हाँ, अब आए ना लाइन पे, बिल्कुल वेरीफाई कर सकते हैं। कैसे? हम कहेंगे अच्छा ये बताएं इसकी पहले कोई मार्केट फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाई होगी, रिसर्च की होगी, वो बताएं।
कोई research and development cost incur की होगी, वो बताएं प्रोडक्ट डेवलप होगी कि नहीं होगी। तो केस के लिहाज से याद रखिए हम वेरिफिकेशन प्रोसीजर उसको बता सकते हैं, प्रोस्पेक्टिव के भी बता सकते हैं, और आगे कोई भी असर्शन या स्टेटमेंट आती है उसके भी बता सकते हैं। अच्छा, इसको आपने ख़ास तौर पे समझना है, इसमें पूरी इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट वगैरह नहीं होती, सिर्फ एक कोई ना कोई स्टेटमेंट होती है और हमने उसको वेरीफाई करना है, कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है स्टेटमेंट किस तरह की है, उससे रिलेटेड प्रोसीजर बताएंगे। अच्छा, हिस्टोरिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दो एग्जाम्पल है फर्दर, एक है ऑडिट जिसमें रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं, और दूसरा रिव्यू जिसमें लिमिटेड एश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं। ऑडिट के स्टैंडर्ड हैं आईएसए 200 से लेके 800 सीरीज। ऑडिट के कौन से स्टैंडर्ड्स हैं? आईएसए 200। अब आपने स्टैंडर्ड भी तो पढ़ने हैं ना, अब आपके साथ इस तरह बात नहीं होगी कि वो चैप्टर 1 में ये लिखा है, चैप्टर 4 में ये लिखा है। अब किस तरह बात होगी, इस आईएसए में ये लिखा हुआ है, इस आईएसए में ये लिखा हुआ है। आप जब आई कैप जाएंगे और कहेंगे सर मुझे स्टैंडर्ड्स दे दीजिए, वो आपसे जितने भी 1500-1600 जितने भी हैं वो पैसे ले लेंगे और आपको स्टैंडर्ड्स देंगे, चार चीज़ें देंगे, चार बुक्स देंगे, चार बुक्स। जो वॉल्यूम 1 होगा ना सबसे बड़ा, वो क्या होगा? ऑडिट। उसमें क्या होगा? ऑडिट के स्टैंडर्ड्स होंगे, ऑडिट के स्टैंडर्ड्स। और वॉल्यूम 2 में क्या होगा? Review and other assurance and related services. Volume 1 में क्या होगा? ऑडिट। वॉल्यूम 2 में क्या होगा? Review and other services. तो इसका मतलब ये हुआ कि इस इंगेजमेंट से रिलेटेड जितने भी स्टैंडर्ड्स हैं वो कहाँ पे होंगे? वॉल्यूम 1 में। ठीक है, इसमें 200, 200 से 700 सीरीज है हमारी जनरल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट कैसे करना है, और 800 सीरीज जो होगी वो होगी स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट कैसे करना है। अब जनरल पर्पस क्या है, स्पेशल पर्पस क्या है, complete set of financial statement क्या है, सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट एलिमेंट क्या है, समरी क्या है, ये हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे। ठीक है, आपके सामने ये सारा सिलेबस रखने का मकसद ये था आपको पता हो कि ये सारा नक्शा हमारे सामने खुल गया है, हमने क्या क्या चीज़ें करनी है, किस जगह पे है, इससे पहले क्या है, इसके बाद क्या है।
कंप्लीट सेट का मतलब क्या है? Income statement, balance sheet, cash flow statement, change equity notes, पांचों की पांच सारी चीज़ों को वेरीफाई करना, इसको कहते हैं कंप्लीट सेट। और जनरल पर्पस का मतलब क्या होता है? ऐसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आम आवाम के लिए बने। अगर तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं कंप्लीट सेट और जनरल पर्पस, ये कवर होंगी हमारे आईएसए 200 से 700 सीरीज में, जो कैफ लेवल पे आप पढ़ते हैं। लेकिन सम टाइम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं जो आम आवाम के लिए नहीं, किसी खास बंदे के लिए, जैसे एफबीआर के लिए सिर्फ प्रिपेयर की जाए, या सम टाइम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं जिनमें सारी की सारी नहीं, सिर्फ एक इनकम स्टेटमेंट को वेरीफाई करते हैं, सिर्फ एक एलिमेंट ट्रेड रिसीवेबल्स को वेरीफाई करते हैं। तो ये वेरिफिकेशन हमारी होगी स्पेशल पर्पस सिंगल एलिमेंट या समरी में 800 सीरीज में। तो ऑडिट जो वॉल्यूम वन है वो क्या है? ऑडिट। ऑडिट में 200 से 700 तक सीरीज किस वाले ऑडिट से रिलेट करती है? जनरल पर्पस कंप्लीट सेट से। और 800 सीरीज किससे रिलेट करती है? जो जनरल पर्पस नहीं या कंप्लीट सेट नहीं। क्लियर यहां तक? फिर इसके बाद आगे क्लासिफिकेशन बताई है कि हमारे रिस्क असेसमेंट के और सब्सटेंटिव प्रोसीजर के स्टैंडर्ड कहाँ कहाँ कवर होते हैं, एविडेंस ऑब्टेन करने वाले स्टैंडर्ड कहाँ कहाँ कवर होते हैं। यह है रिस्क असेसमेंट। आपको पता है प्रैक्टिकली ऑडिट करते हैं, पहले रिस्क असेसमेंट करते हैं, फिर प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं और फिर रिपोर्ट देते हैं। तो हमारे रिस्क असेसमेंट के स्टैंडर्ड है 300, 200 बेसिक कंसेप्ट से रिलेट करते हैं, 300 risk assessment, 400, 500, 600 procedure perform कैसे करना है, एविडेंस कैसे ऑब्टेन करना है, और 700 ऑडिट रिपोर्ट। यानी हमारे ऑडिट के एक दो तीन हिस्से हैं। पहला हिस्सा रिस्क असेसमेंट, इससे रिलेटेड स्टैंडर्ड्स ये हैं। दूसरा हिस्सा एविडेंस ऑब्टेन करने वाला, उससे रिलेटेड स्टैंडर्ड्स ये हैं। तीसरा हिस्सा रिपोर्ट देने वाला, उससे रिलेटेड स्टैंडर्ड्स ये हैं। ये क्लियर हो गया। अच्छा, यहाँ पे अब नीचे हमने ग्रिड वाइज आई कैप के ग्रिड को भी शो करवा दिया है। रिस्क असेसमेंट वाला तकरीबन 20 मार्क्स हर दफ़ा कंफर्म क्वेश्चन आता है। एविडेंस ऑब्टेन करने वाले स्टैंडर्ड में से 25 से 30 नंबर का पेपर आता है। ऑडिट रिपोर्ट में से 20 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, इंक्लूडिंग आईएसए 800 सीरीज। ठीक है, 800 सीरीज को मिला के, वरना अगर 800 सीरीज को निकाल दे, अलहदा कर ले, तो 10 नंबर उसमें से आएंगे, 10 नंबर इसमें से आएंगे।
फिर इसके बाद हमारा जो अदर एश्योरेंस सर्विस 300 सीरीज़ है और नॉन एश्योरेंस सर्विसेज हैं, इनमें 10 से 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा और फिर इसके बाद कोड ऑफ एथिक्स होगा यहाँ पे। किधर है कोड ऑफ, हाँ ये, हाँ ये कोड ऑफ एथिक्स, इसमें 10 से 15 नंबर का कंफर्म क्वेश्चन होता है। जो आपके कंफर्म क्वेश्चन है कोड ऑफ एथिक्स, एक रिस्क असेसमेंट वाला, ये कंफर्म क्वेश्चन है आपके। तकरीबन समझ लीजिए 35 नंबर का पेपर इन दो टॉपिक्स में से कंफर्म है, ठीक है जी। अच्छा ये याद रखिएगा, वॉल्यूम 1 ऑडिट से है, वॉल्यूम 2 रिव्यू और अदर सर्विसेज से है, वॉल्यूम 3 इग्नोरेबल है, उसको फिलहाल साइड पे रख दे, उसमें कोई फिलहाल काम का स्टैंडर्ड नहीं है। और फोर्थ बुक जो होगी वो कोड ऑफ एथिक्स होगी, ठीक है। तो ये चार हैं। 1 और 2 को आपने क्लियर होना है, 1 और 2 में मिक्स नहीं होना, आपको पता होना चाहिए कौन सा स्टैंडर्ड किस बुक में है, ठीक है। तो मुझे बताइए I S A 705 किस वॉल्यूम में है? वॉल्यूम 1 में, ठीक है। और I S A 805 ये भी वॉल्यूम 1 में, और रिव्यू एंगेजमेंट के स्टैंडर्ड 2 में, ठीक है। और एग्रीड अपॉन प्रोसीजर कंपाइलेशन ये कहाँ पे है? वॉल्यूम 2 में। वॉल्यूम 1 में सिर्फ ऑडिट एंगेजमेंट है, रिव्यू और अदर एंगेजमेंट वॉल्यूम 2 में है, और कोड ऑफ एथिक्स अलग से बुक है, ठीक है। ये इसलिए ताकि एग्जाम में जब आपको नेचर ऑफ एंगेजमेंट पहले देखते हैं ना, तो आपको पता होना चाहिए मैंने किस वॉल्यूम में जाना है। ये ना हो कि हो हो वॉल्यूम 2 का और आप वॉल्यूम 1 में उसको ढूंढ रहे हो, या रिव्यू एंगेजमेंट नज़र नहीं आ रहा इधर, वो तो वॉल्यूम 2 में मिलेगा जी। क्लियर हुई ये डिस्कशन यहाँ तक? कोई क्वेश्चन पूछना चाहें तो पूछ लीजिए, ठीक है। नॉन इंश्योरेंस एंगेजमेंट ऐसी एंगेजमेंट्स हैं जिनमें हम कोई एश्योरेंस प्रोवाइड नहीं करते, ठीक है। अब आगे फर्दर मैं इनमें नहीं जाना चाह रहा, ये बेसिकली ऑडिट नेचर की एंगेजमेंट होती है, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने से रिलेटेड होती हैं, और ये हमारा कोड ऑफ एथिक्स अलग से है जी। यहाँ तक जो मैंने आज Orientation क्लास में आपके साथ डिस्कस करना था वो सारी चीज़ें सारी मैंने कंप्लीट शेयर कर दी हैं। कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछ लीजिए।
क्लास में स्टैंडर्ड्स साथ रखने की ज़रूरत है मोबाइल?
क्लास में स्टैंडर्ड साथ रखने की ज़रूरत नहीं है, लाना चाहें तो ले आएँ, कोई मसला नहीं है, ठीक है। वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे क्लास चलेगी ना तो आपको खुद पता चल जाएगा कि किस चीज़ की ज़रूरत है किस चीज़ की नहीं है, ठीक है। वैसे मेरा ख्याल ये है कि स्टैंडर्ड, अ, घर में रीडिंग के लिए रख लें, क्लास में लाना नहीं, वो इतना टाइम नहीं मिलेगा आपको कि रीड कर सकें।
सर ये लेने कंपलसरी है?
कंपलसरी लें।
स्टैंडर्ड्स देखें, ले लीजिए, बेहतर है। मैं ये भी नहीं कहता कि आप बिल्कुल इसको इग्नोर कर दें, ले लीजिए, टाइम जब फ्री हो तो आप उसको रीड कर लीजिए। इससे आपकी अपनी भी देखें, मेरे अल्फाज में तो आप स्टैंडर्ड को पढ़ ही लेंगे, आ, उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होने के बाद अगर एक दफ़ा आप स्टैंडर्ड को कम अज़ कम एक दफ़ा खुद से भी पढ़ लेंगे ना, आपका अपना कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। आपको लगेगा यार हाँ मैंने स्टैंडर्ड में पढ़ा और मुझे इसकी बातें समझ आ रही हैं, ठीक है, तो उसके लिए भी ज़रूरी है। और कुछ भी ना हो ना तो रीडिंग करने से एक दफ़ा रिवीजन तो हो ही जाएगी, ठीक है। तो स्टैंडर्ड ले लें और कम अज़ कम एक दफ़ा पढ़ लीजिए, लेकिन याद हरगिज़ स्टैंडर्ड से नहीं करना, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ, याद हरगिज़ स्टैंडर्ड से नहीं करना, सिर्फ एक दफ़ा रीडिंग कर लें, ख़त्म उसके बाद, ठीक है। ये इंश्योर कर लें स्टैंडर्ड की सारी चीज़ें आपने कवर कर ली हैं और आपको पता है सारे कंसेप्ट्स का, बस। और कोई क्वेश्चन?
सर ये जो चीज़ था वो अगले लेक्चर से पहले आना चाहिए जैसे हमने राइस की बुक पढ़ी आई कैप आई कैप की बुक से भी पढ़ने के दोनों
नहीं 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 नहीं, आपने किसी एक किताब से पढ़ना है, दोनों किताबों से नहीं पढ़ना। अगर आप राइज के बुक यूज़ किया आपने कैफ लेवल पे, तो सिर्फ राइज की बुक से पढ़ना है, और प्रेफरेबली उस बुक से पढ़ना है जो आपके पास उस वक्त थी, दो साल पहले, साल पहले जब भी आपने पढ़ा था, ठीक है, क्योंकि वो बुक बड़ी कीमती है। अगर इन केस वो गुम हो गई, इधर उधर हो गई है, तो फिर वही सी बुक का नया लेटेस्ट एडिशन ले ले, उससे भी हमारा काम हो जाएगा। लेकिन दोनों जगह से नहीं पढ़ना, ना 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 ना। और कोई क्वेश्चन? चलिए फिर आ, मेरा ख्याल है आज के लिए इतना काफ़ी है। आप रीडिंग करके आइएगा, कल से फिर हम कंसेप्ट्स की डिस्कशन शुरू कर देंगे, ठीक है। और जी जी
सर ये क्लास की टाइमिंग थोड़ा सा अर्ली हो सकती है क्योंकि सर छः बजे
नहीं, हाँ मुझे अंदाज़ा है, लेकिन असल में नहीं, क्योंकि दरमियान में पंद्रह मिनट की नमाज़ की ब्रेक भी आनी है, वो अगर पंद्रह मिनट आगे किया तो बाद में घूम फिर के फिर मुझे डेढ़ घंटा मेरे पास बचेगा, तो नहीं। क्लास में कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो छः बजे नहीं आ सकते?
सर क्योंकि एग्जैक्ट साढ़े पाँच सवा छः सवा छः कर
सर सिर्फ दस मिनट कर लो।
<laughs> नहीं ऐसे ना भाई मुश्किल है, मुश्किल है। मैं चलें इसका सोचता हूँ, वैल्यूएट करता हूँ, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट हैं कि कुछ अगर हो सकता है।
क्लास के स्टार्ट में कोई एक्टिविटी रखें क्लास एक्टिविटी आवर अगर पॉसिबल है।
मैं चलें इसके ऊपर थोड़ा सोचता हूँ, इसका पूरा थोड़ा सोचता हूँ। और कोई क्वेश्चन? जी
वैसे भी ऑर्डर फॉर्म में साढ़े पाँच तो आपको पता है वो बहुत मुश्किल होता है वो निकलते निकलते जो
ऐसे है, लेकिन ज़ाहिर है मैंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज़िम्मेदारी देखनी है, मैं डेढ़ घंटे में नहीं पढ़ा सकता, मुझे तो इसमें मुश्किल लगता होता है डेढ़ घंटे, क्योंकि मेरी आदत है ज़रा कंसेप्ट डिस्कस हो रहे होते हैं ना, तो थोड़ा उसमें डिस्कशन करनी होती है, कुछ क्वेश्चन भी डिस्कस करने होते हैं, उसमें टाइम लगता है। लेकिन बहरहाल मैं देखूंगा शायद कोई पाँच सात मिनट अगर ऊपर हो सकते हुए तो कर लिया करेंगे हम। और कोई क्वेश्चन?
पीडीएफ में शेयर करें तो हमारे।
जी जी बिल्कुल, ये आज ही मैं आप बल्कि मुझे याद आ गया, मैंने आपको फ़ोन नंबर वगैरह कहा था शेयर करने को, वो पेज मुझे दे दीजिए। और ये मेल की लिस्ट आप लोगों ने लिख दी है ना यहाँ, जी ये लिखवा लीजिए इनसे, ठीक है। ये मैं आज ही ऐड करके ना कोशिश करके तो शेयर कर दूँ। जी जी लिख दीजिए, कौन?
ये ये फर्स्ट मैंने भी लिखा।
जी जी ये लिख दीजिएगा। तो मैं आज ही ये जो भी मटेरियल आपके साथ क्लास में शेयर किया जाएगा उसका आ, कोशिश करूँगा कि पीडीएफ वर्जन आपके साथ व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दिया करूँ। अच्छा, इसको ना आपने घर जाके ख़ास तौर से वो भाई डिस्ट्रीब्यूट कर दें, पेज है ना, ये फोटो कॉपी भी हमने कुछ करवाई थी, ये डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। ये घर जाके आपने देख लेना है इसको एक दफ़ा, ताकि आपको अपना आपका सिलेबस क्लियर हो, आपको टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस एंगेजमेंट पता हो। जी डिस्ट्रीब्यूट हो गए सब में? जी और कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो? कोई क्वेश्चन नहीं? चलिए फिर। अच्छा, कल आपने ये रीडिंग लाजमी करके आनी है, और अगर आपके पास बुक नहीं है आई कैप की बुक तो आपको वेबसाइट से मिल जाएगी, डाउनलोड कर सकते हैं आई कैप की वेबसाइट से। राइज वाली बुक अगर आपके पास घर में नहीं है तो आप जाते हुए बुक शॉप वाले से ले लीजिएगा, ताकि आपका टाइम ज़ाया ना हो। आज आप कुछ ना कुछ पढ़ के आएँ, सॉरी कल आप कुछ ना कुछ पढ़ के आएँ, आज घर जाके रीडिंग कर लीजिएगा चैप्टर वन और टू की। चलिए आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज़।